नॉन स्टॉप एंटर्टेन्मेंट के लिए सब्सक्राइब करें शिमारू चानल्स जयदाम सुभदाम देवी श्रीचक्रस्थिता पराम वाच्सलाम मातरं सुषमाम विजया लक्ष्मीन नमाम्याव हुऌ कैसे लाच्स थाच्सलाम हुआ। क야ा चानल्स हुआ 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 हुआ, इस हुए हुआ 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 즐거ytt टॉआ हुआ हुआ शोमम rust था Ιाुआ हुआ सुराए हुआ हुआ मैं जाल आखूई भ mega मासरी बाओён हमाख मैं भी दweek मः अगां मम आखाई मैं अवाओ कमगोा मुछ्कड़ा कि छिर दिए ताम कि भ» मुड़ैको टूड़ै तुरिया हु़ै प्राव क Алँ लुुुुुु・・・ रमों लुुु हुआ टैंäg कि था। कर दो अच्छी कहा कर दो कर दो गब्राइब लोगों को मैं गोली मार दिया करता हूं तुम पार्टनर इसके छोड़ देता हूं क्या बात है क्यों चिला रहे हो विश्वा ने बिल्ला को इस वक्ति विश्वा कहा होगा वो ड्राइवरों की बस्ति है ना वाही कहीं चुपा है पुलिस भी उसे तलाश कर रह होगी हो बार निकलेगा शेरा उसे कठाच खा जायगा gent अम duck कि आपने लगे उसके बगानों! मुल्जिम विश्वा? विश्वा नहीं! विश्वत प्रताप कहिए अजासाइबा! हाँ हाँ विश्वत प्रताप! उफ विश्वा! तुमने पहली नमेंबर की रात खुले आम बिल्ला नाम के एक आदमी पर तलवास से हमला करके उसका खून कर दिया! तुम इस जुरुम को कुबल करते हो? मैंने कोई गुना नहीं किया! मेरा सवाल है के तुमने कतल किया है या नहीं? और मेरा जवाद यही है के मैंने कोई गुना नहीं किया! अगर तुमने कोई गुना नहीं किया है तो फिर पुलिस ते तुमें गुनागार क्यों किया पुलिस के हाथों गुनागार होने वाला हर इंसान गुनागार नहीं होता जट साहिबा भारत की पवित्य धर्ती से अंग्रेजों के कदम उखानने वाले महादबा गंदी को भी कृप्तार किया गया था क्या वो भी गुनेगार थे मिस्टर प्रोसेक्यूटर आप अपनी करवाई शुरू कर सकते हैं योर अनर पहले गवाह की हैसियत से मैं उस बस्ती में चाय की दुकान चलाने वाले विभाकर चोगले को यहां बुलाने की इजाज़त चाहूंगा इजाज़त है नमस्कार विभाकर चोगले जी इस मुझरिम को गौर से देखो और बतलाओ कि मकतूल बिल्ला का कतल होते हुए तुमने अपनी आखों से देखा था वकील साहब एग लास पानी मिलेगा मेरा गला सूख रहा है आपका क्या सूख रहा है गला सूख रहा है पानी प्लीज अब बतलाओ इस मुल्जिम को मक्तूल बिल्ला का कतल करते हुए तुमने अपनी आखों से देखा था वचीर साथ एक सोडा मिलेगा क्यों क्यों कि इस चोगले के गले से अब आज बाद नहीं निकल रही सोडा प्लीज अब बतलाओ जब ये बिल्ला का खून कर रहा था उस मंजर को तुमने अपनी आखों से देखा था वचीर साथ आप क्या बोल रहे हैं मुझे सुनाई नहीं देता मैं उचा सुनता हूँ जब ये बिल्ला का खून कर रहा था उस वक्त तुमने अपनी आखों से देखा था नहीं यही यही बोलने के लिए तुम्हें यहां पर आये थे आज यही बोलने के लिए आया था आप जा सकते हैं चाहिए हाँ इंस्पेक्टर साब क्याप आपने मुल्ज cumpl विश्व परताब को कतल करते हुए देखा यह कतल करते हुए तो मैंने नहीं देखा लेकिन इसन डलह का भी रिजय कोन किया और इस कीपला मुझे पोन पर मिली पोन किस अंहीं किया जी मुझे नहीं मालम और आपका व्यांता ये कहना है कि आप पूरी छान भी इन के बाद इस नतीजह पर पहुंचे हैं कि गातिल मुल्जिम विश्वा है कही कहना चाहते हैं आप येस यूर्ण यूर अर। इस कतल से संबंधिस्तारी रिपोर्ट्स कोट ने चमम प्रदी कही है तो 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 नहीं है तो नहीं है तो इस अजयान शेरा आज अज अजाब दे रहा था उससे तो लगता है कि उसे विश्वास हो गया कि कोई इसके खिलाब गवाही देही नहीं सकता और उससे बाइसत बरी कर दिया जाएगा ऐसी मनुश टाइप की बातें मूँसे मत निकालिये अगर वो कहट से बरी हो जाएगा तो हम लोग तो जिन्दगी की कहट से बरी हो जाएगे जिस टाइप से उसने बिल्ला का कतल किया है ना तीकुशिव टाइप से हम सब को बिल्ली समझ के हमारा भी कतल कर देगा बंद कर अपनी घडिया और बेहुदा बक्वास ठकर से ठकर लेने में पाड़ों को पसीना आ जाता है तो यह किस देखजी का मसाला है रास्ता पार करते वे कुट्टों को जैसे लारी कुचल के निकल जाती है उसी तरह कुचलवा कर दूंगा इस बिन आज 15 अगस का दिन है सब कहदियों में मिठाई तक्सीम की जा रही है यह तुम्हारे इससे की है हुआ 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 है हुआ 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 है इसे फाटस पता ले जाओ ताला करो तुम मेरे साथ आओ विषव विषवा नहीं विषव प्रताप के यह जेलर साथ हाँ विषव प्रताप मगर मैंने तुम्हारे बारे में सुनाये कि तुम्हे क200 हो गरीबों क二 के दुक्दर्द में कामाते हो औदभस्ति के तमाम गरीब तुम्हे फरिष्टा कहते हैं कातिल हूँ ये सुना नहीं आपने वही मेरी समझ में नहीं आ रहा है मुझे शक है कि तुम्हें बिलावज़ ग्रफतार किया गया है और जो अफसोस तक वाकिया आज पेश आया है वो उसकी ताजा मिसाल है विश्व परताब अगर वाकिये तुम बेगुना हो तो सच्चाई क्या है मुझे बताओ जो कुछ मुझे मदद हो सकेगी मैं करूगा मेरी कहानी सुनकर आप मुझे इंसाब दिला सकेंगे बेशक मैं पूरी कोशिश करूगा तो फिर सुनिए मैं ठककर ट्रांसपोर्ट कंपानी के मालिक सिकंदलल ठककर के वहाँ लॉडी ड्राइवर की नौकरी कर रहा था रोकिये गाड़ी रोकिये रोकिये क्या बात है आप महरबानी करके मुझे जरा शहर छोड़ दीजिए कमाले मैं अब जा रहा हूं और आप मुझे डाउन जाने को कह रही है अच्छा ठीक है जरा आगी ले चलिए में किसी बस्ती से ट्राक्सी पकड़ लोंगे आये शुक्रिया जरा गाड़ी तेर चलाए ना बड़े महरबानी होगी आप कोई रॉंग नंबर की सवारी लगती हैं जी क्या मतलब यह कि यह पुलीस आपी की तलाश कर रही थी ना जी हां ने ने ऐसा कुछ नहीं देखो सिधी तलाश से बता दू परना सीधा पुलीस गाज में दे दूँगा ने ने बताती हूँ ससस बताती हूँ मैं करोड पती की यहां नवकरानी का काम करते हैं कسم है चराख की चंदा से चमकते हुए दिमाग की तुम जरूर वहां से कुछ चुरा कर भाजी होगी किसी बाते करते हैं यहां तो किस किसम की लड़की हूँ इस बात पर अपने दिमाग के चराख की ज़रा रोश्री टपकाएंगी जी टपकाती हूँ, मेरा मालिक अच्छा आदमी नहीं था उसने मुझे बेसहरा गरेत समझ कर मेरा हाथ थामने के कोशिश की मेरे उसकी पिटाई कर डाली, उसका सर फोड़ दिया इसलिए वहाँ से भाग निकली कि उसकी लोगों के सामने बदना में नहीं हो इसलिए उसने मुझे पर चोरी का इल्दाम लगा दिया बस इसलिए पोलिस मेरा पीचा कर रही है, मेरे मादद की जी इक बे सहरा इस दजा रड़की को बचा लेजी, मैं मरकर भी आपका ऐसा नहीं भूलूगी मुझे सहरा दी जी, मुझे चिराग, बाद के चिराग में रोशनी तो लगती है उससाद बिल ले जाए इस छोरी को घर मेरे फिकर इशोर परशाद जी, आप परेशान क्यों होते हैं, आपकी बेटी को बच्ची तो है नहीं जो खो जाएगी अरे खो नहीं गई, अपने बाप का घर छोड़के भाग गई है वो आपके इस निकम्मे और नाकारा बेटे के साथ हम जबरदस्ती उसकी शादी करना चाते थे, इसलिए बाप को छोड़कर भाग गई है वो अरे रेटी, ये कौन से टाप की बात हुई, बेटी इनकी भाग गई है, निकम्मा और नाकारा मुझे कह रहे है अबेटू चुप करता की नहीं इशोपरशादी ठीके ठीके ठीकर साब, मैं बहुत परेशान हूँ, आप इस वक्त मुझे अकिला छोड़ दी अरे आप चिंदा क्यों करते हैं, मैं हूना आपके साथ नो थैंक्यू ठाकर साब, अपनी परेशानी में खुद जेल लूँगा लेकिन आप कृपा करके आज से, बलके अभी से इस शादिया वाली बात को हमेशा के लिए भूल जाई भूल जाई पैसे कैसे भूल जाऊ इशोपरशादी हमारे तो और तरीके एक हैं जिंदेगी का अंदाज एक है, बिजिस्नस का स्टाइल एक है भुश्टाइल वाइल एक नहीं है बलके मुझे दोके में रखकर आप मेरे नाम पर गलत कारोबार करते रहे मेरी कंपनी के माल में अपना समगली का माल ले जाते रहे है मैं बेज़र रहा भीशर बशादी इस में जूम करना गुना है मगर जूम से बेखभर रहना उससे भी बड़ा गुना अगर मेरा माल आपके नाम से स्मगल होता रहा और आप बेखभर रहे तो इसमें आप inside बतक्समती है मेरी नहीं और कम असकम इस जनम में तो इस बतक्समती के दल्द से निकलने के लिए आपके पास कोई रास्ता नहीं है मैं दुनिया को बता दूँगा क्या आप मेरे साथ फरेप करते हैं एक मिनिट एक मिनिट इश्वर परशाद जी अगर आपने जलबाजी में मेरे कारोबार का रास फाश किया तो मैं आपकी जिन्दगी पाश पाश करके लग दूँगा इश्वर परशाद जी आप शरीफ और ज़र मेरी बात कौ करेंगी जूए अगे तुम जा या अगे तुम जाओ या लक्षमी अरो वह लक्षमी क्या हुआ है क्या हुआ है इस घर में मुझ पर हुक्म चलाने वारी इस दुनिया में मेरी गलती पर चाड़ने का हक रखने वारी एक और सिर्फ एक हज़ती है यह मेरी बहन लक्षमी यह लता हां तभी खुश्पू आ रही है अरे नहीं यह चंपा चंबली के फूलों की लता नहीं है सिर्फ नाम की लता है आज से कुछ दिनों के लिए ही रहेगी और कुछ दिनों के बाद अरे बाबा तु खाना वाना खिला बात चित कर मैं जड़ा ओफिस होकर आता हूँ हाँ आप जाईए मैं इसे बहुत सारे बाते करें जाना नहीं हाँ चलो लक्षमी अरे आजा इसे अपने घर समझो घब्रा मत हाँ अरे क्या करता थी है कितनी मरता का थूका मत कर मूह में धागा है फुन्नी कॉल ये धागा पिता जी आज मैं पुन्य का काम करने जा रहा हूँ उसकी बैंस में दो बचड़े दिये मैं उसका अपमों मीटा करvाने जा रहा हूँ माली के भैंसे दो बचे दे जिया दो-दो बनगी कुटिया ने 12 बच्चे दे दी माइने जो बैंक reference व क्या च्कर अब आज के श्टा सा किलोना लेकर अब था किलोना मैं बाजा आसा खिलोना लेकर आता हूँ अबे अबे वोगोफी को चर्माने वाले बेवकूफ अबे तू बाप का बनेगा बाप पिता जी मैं क्या करूँ सुबह से शाम तक मंदिरों के चक्कर काटता रहता हूँ अबे खचर बारा महीने मंदिर के चकर काटने के बजाए अगर खाली दो महीने तो अपनी बीवी के चकर काटेगा ना तो खुद बहुत हस्तावा मुना घर में चलाएगा आपका मतलब है कि अपनी बीवी को खंबे के साथ बांद कर सुबह शाम उसके चारो तरफ को लू के बैल की तरह मैं चक्कर काटता रूँगा तो मैं बाप बन जाओं और आप दादा बन जाएगा मेरा अब हाथी के शरीर में गधे की अकल लगने वाले जानवर तुसको मतला क्यों नहीं है अपनी बीवी के साथ रहा कर हाँ हाँ ठेर मैं बुला दाओं तिर बीवी को उसका अचै follow इस तरह मुझे घुर-घुर के क्यों देगे जा रही हूँ मैं इंसा नहीं लगती हूँ क्या हाथ क्यों रही हो क्या होगी है तुम लोगों को नहीं गलत पर समझना क्या है दरसल हम लोगों में शर्ट लगी है मैंने इन लोगों से कहा कि तुम है न मेरे भाईया से वह प्यार करती हो इसलिए वह तुम्हें घर ले आए मगर यह लोग कहती है कि नहीं नहीं तुम उन्हें कहीं रस्ते में भटकते में मिल गई होंगी और उन्होंने तुम पर दया करके तरस खाकर तुम्हें घर ले आए अब तुम ही बताओ ना सच क्या है हाँ मैं तो रास ठेर चला था अपनी असलेत मत बताना परना इन लोगों को शक हो जाएगा और बात लोगों तक फैल कर फुलिस तक पहुंच जाएगी संभाले मामना आप मैं अपनी अमों से क्या कहों लेक्षमी मुझे शरम आती है दर असल जो तुम समझ रही हो न वहीं सच है वह मारा सुना तुम लोगने अब तो मानती हो अरे मैं तो पहले ही समझ गई थी यह चांद सा चुक्रा आकाश से उतरकर मेरी भावी बनकर मेरे घर को चमकाने आया है हार गई ना तुम लोग चलो चलो यह बात जाकर बस्ती में सब को बताते हैं सब को मत बताना हो अरे पापरी गई काम से चलो यह जगन नमस्ते महीं क्या सुनरो तुश्टे लैजेने लोगड़ इनकार कर रहा है दरसंद कर मेरी बैटी का ब्याया है तो क्या हुआ तो कौन सा कहीं कह एंसे तरे ना होने से तरे बीटी का ब्याया रोख जाए लोग यह आप कैसी बाते कर रहें मालिक जगाब आप नहीं होगा तो बेटी का ब्याद कैसे हो सकता है कन्यादान कौन करेगा मैं ज्यादा बखवास सुने कादी नहीं हूं अगर बेटी कभी है तो जा इसी बत नवकली छोड़ के चला जा जा जिस तरह आपके मरने पर आपके चीता को अगनी देने के लिए आ आए इंदा गलती नहीं करना चुझे और एक बात सुन लिजे इससे तीन दिन की छुट्टी देनी होगी तीन महने का एडवांस देना होगा वरना ये लोडी तो क्या इन मैंसे एक भी लोडी एक इंच आगे नहीं जाएगी तीक तो कह रहा है शाबाश विश्वा बहुत मैं मैं दरसल तुम लोगों को इम्तिहान ले रहा था वो लोगों ने मशूर का रखा है ना के गरीबों को सिर्फ दौलट से प्यार होता है अवलाद, बेटी, रस्म रिवास सब को ठोकर में मारते हैं मिर मान गया है आज ये ठकर गरीबों की दिल की अमीरी को मान गया है क् जगन को सब कुछ मिलेगा, तीन दिन की चुटी भी मिलेगी, और तीन मिने का अडवांस भी मिलेगा शादी के लिए, अब तो खुशो मिस्टर विश्वा परताब, ठीक है, इस गाड़ी का समान मेरी गाड़ी में चड़वा दीजिए, अज जगन चाजा की जगा, मैं चंब चंबल, बापरे, मर गया, उस भयानेक जंगल में दिन दाड़े, शेर चीते लगल बगगे, आजादी से ऐसे घूमते रहते, जैसे गुण पर मक्षियां पिकनिक मनाती है, मैं नहीं जाने वाला, मैं कुछ चक्कर फिट करके वहां से फूट लूँगा अब हो, बुझे वह चिराग, जल्दिया गुट मॉर्लिंग, गुरू तुम कही दा रही है, वह चिराग का बच्चा का है उस पिचारे को बहुत जोर का दर्द हो रहा है, गुरू जूट बोलता है साला, नाम चिराग है, लेकिन उसके अंदर से 400 फिसी के अंदेरा निकलता रहता है जा बुलाओ उसको सच गुरू, उस पिचारे के पेट में बहुत दर्द हो रहा है इसलिए इस ट्रिप में अपने साथ लापिटला गुरू क्या, तुम्हें और अपने साथ? हाँ गुरू, क्लिनर बनके चलूंगी दिमाग खराब हो गया तुम्हारा? यह नहीं यह नहीं हो सकता अभे, चिराग गुरू, मेरी बात नहीं सुना अगर तुम मुझे यहाँ छोड़कर चले गई और कई हो पैसेवल आ गया और मुझे जबर्दसे ले गया तो अरे यह तो तुमने अजीब जन्जन में डाल दिया आजाओ, चल्जाओ मेरे प्यारे प्यारे गुरू, सैंक्यो, सैंक्यो गुरू, अपनी गाड़ी स्टाट हो जाएगी या हैंडल को माना पड़ेगा ओ, अपनी गाड़ी को स्टाटिंग प्रब्लम नहीं है स्विच मारते ही चालू हो जाती है थ्यानी मादबन चड़ जा चलो गुरू बच गया, यह चिराख भूजने से बच गया कर दो हु़िए। कर इव ऑया इवे,ते गपनी गना कि एक चलो नीचे उत्रो नीचे में क्यों उत्रो अरे तुम्हारी सुराथ देखने के बाद लोग गंदी-गंदी हरकते करते और एक्सिदेंट कर बढ़ते हैं इसमें मेरा क्या कुसूर है आप कसूर तो मेरा है अगर एक्सिदेंट का यही हल रहना तो चंबल गाट अगले जनमी लड़की बनाएगा और तुमको भी कोई एसे ही छोड़ कर जाएगा तब पता चर्यगा अरे चल्ले चल्पूर कर दो झाल खाल लड़की अकेली, तू भी अकेला लड़की अकेली, तू भी अकेला, मैं भी अलबेली, तू भी अलबेला तेरा मुझे हात चाहिए, तेरा मुझे साथ चाहिए, साथ दिन रात चाहिए, नहीं तो मैं मर जाओंगी लड़का अकेला, तू भी अकेली, तू भी अलबेला, तू भी अलबेली तेरा दीदार चाहिए, तेरा मुझे प्यार चाहिए, अने को बार चाहिए, नहीं तो मैं मर जाओंगा कर माँ प्यार चाहिए, तेरा चाहिए, तू प्लाओंगी बदात भी ङाओंगी मर बाध बारा मुझे अियार प्यार चाहिए, तू जाओंगा मिधी मिधी बात तेरी दिगी सेगी, आगे तेरी काट गई काट गई दिल को में दी में डी बान तेरी तिखिती आगे तरी काट गई… मुझे चट जाला भी है में जंगल में खो भी झॅल टीली होके तेरा मुझे हात चाही, तेरा मुझे साथ चाही, सात दिन रात चाही, नहीं तुम्हे मर जाओंगी लड़का अकेला, तू भी अकेली रुटूटोप दूचल पुरम्टाटोप उसमुक्त पूलुक्ति लुटूझे लुटूबूचल के टूबूचल के लुटूचल को पुछली गाड़ी जब चलाता हूँ, मैं हॉर्ण तो बचाता हूँ, मैं ब्रेक न लगाये जाए मुझसे अफ्तार मेरी है दुफानी, तुझको मुश्किल होगी रानी तो बचै चाहीया, तेरा मुझे प्यार चाहीये अनेको बार चाहीये नहीं तो मैं मर जाओंगा लगी लखे दीलि, तुभी अकीला, लगी अकीली, तुभी अकीला. मैं गील भेली, तुभी अल भेल, तुभी अकissement तुरा मुझे साथ चाहिए, साथ दिन रात चाहिए, नहीं तो मैं मर जाओंगी लड़का अकेला, तू भी अकेली, मैं भी अलबेला, तू भी अलबेली तुरा मुझे प्यार चाहिए, तुरा मुझे प्यार चाहिए अने को बार चाहिए, नहीं तो मैं मर जाओंगा प्रस्काइर चाहिए, तुरा मुझे साजन ग। ये क्या गुरू? कोई हमपर गोली चलर हो गया एए ये गोली की आवज ले, टायर पंचर हो गया है क्या पंचर हो गया और वो भी इस जंगल में तो पंक्चर क्या जगाँ देकर होता है ? यह फर्स क्याँ मेरे ङपाई कभी पंक्चर नहीं हुआ मेरे बैठ्णी से टायर, हुग चार हुगा- ऑगबग बंद करो देखो, किदर हुआ हुआ है उत्रो हटब गुरु गुरी देखो आको यह कंता है टेखेद कुछवक्रू चारो है इसमें हैंचिक ही क्या बात है जा जाका जयागा लिकर राओ जयाएंड को तसंभांता है ज़यक वर दो normarsan इपलो के तना फ्यास सकता है तका मुझ जॉज की मैंत खरो जाओ केबिन से जैक लेकर आओ ठीक है गुरू जैक जैसी कोई चीज मुझे दिखाई नहीं दे रही है तुमको जो साथी बनाएगा उसको जिन्देगी में कुछ नहीं दिखाई देगा बड़ी स्टाइल मालके कह रही थी मैं के लिए बंके चलिए और घर से निकलते रप्तिय भी नहीं देखा के जैक है की नहीं गुरू गुरू उधर से लारी आ रही है रोको चॉप चॉप प्लीज चॉप अच्छा हुआ आप मिल गए अपना जैक देना तैर पंक्चर हो गया है मैं देखता हूँ जाब बैट गड़ी में साले क्या है कि आज मैं अपने जैक भूल गया हूँ तुम कहो तो मैंने रसे में छोड़ देता हूँ रहे उसकी कोई जरुवत ने अरे यार सोच्ता कैया मेरा जमरा ए यजवरा आणा आई लटकी या करती है अरे चार फ़लों के लिए इतन क्यों मर रहा है खाने देना भाईया खाने दे कि ए मुझमे खुझ नि हो जाए लाग देना त्थु तो भाईया कहने के भीलाइक नहीं जींए गुरू, फल खाओगी। फल तो वो छिनके ले गया। तु क्या हवा से तोड़के लागी। तुम्हे फल चाहिए क्या सिर्फ इतना बोलो। अरे मगर है कहाँ। ये रहा। ये तु कहाँ से निकाली। जब वो तुमसे बात कर रहा था तो मैने चुपके से खमार दिया। लो खालो। मुझे नहीं चाहिए। गुरू, ये गुदा तो मीठा होना चाहिए। बकर ये ताजित से है। गुरू, ये देखो, ये कोई और चीस है। ये तो अफिन है। अरे बापरे, मा। इसका मतलब ये लोग फ़लो में अफिन स्मगल करते हैं। तुम्हे ही ठेरो, मैं पुलिस को बुला कर लाता ह। क्या ठेरो, ये ये यहां के लिए नहीं रह सकते, मैं भी तुमारे साथ चलूगी। ओखो, आओ। ये। ये। अले, मिला पेता सेथ। आले, पेला माथ कितना घंबा ओग्याले। आ ले। आ ले। आँ भापु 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 कुलाओ अले, है भापु, क्या प्रफिख लोगा पेटे। आँ बापु, उमेने विए गोला पंजाना। आपने बाप के मुझसे रोज गालिये सुनता हूं तोड़े खाता हूं जूते खाता हूं भाई साफ आपके बस जहर है मुझे तोड़ा जहर तो मैं जहर खाके ट्रेन के लेट के खुदखुशी कर लूगा अब यह कौन सी स्टाइल की खुदखुशी है पहले जहर खालेगा इस ट्रेन के नीचे लेट जाएगा मुझे लगता है तेरी बीवी बच्चा जनने के लायक नहीं है मगर तुस एक आइडिया है अगर तुसा आइडिया का साथ दे मैं गैरंटी के साथ कह सकता हूं को तुझको बच्चा जरूर पहड़ा हूं आइडिया जल्दी बताओ आरे वो धाबे वाली चंदा को जानते हो ना वैस उसके पास पहुंच जाओ और वहां जाकर क्या करो अगर तु मेरा कहना मान ले तुझे महीने के अंदर अंदर तेरे दरवज्जे पर लॉरी खड़ी होगी वो कैसे अरे वो ऐसे कि सिकंदर ला हराम खोर बेइमान दल्लाल की अउलाद तुझे जीते जी कीड़े पड़े तुने मुझे समझ क्या रखा है मेरी बात मुझे कुछ नहीं सुनना एक तो वैसे ही महने से पैर भारी है मैं गर्द से हूँ उपर से गंदी-गंदी बाते करता है अरे गंदी-गंदी करता है अ अभी तक गर्भवती नहीं हुए मैं उसके लिए घोडा सुलाओ दारू लेकर आया हूँ क्या सुला गोडा सुलाओ अंदर आने से पहले मैं उसको इतनी पिला दूँगा कि कमरे में घुस्ते ही वो मरे हुए बैल की तरह और गीर पड़ेगा इंटर्वल तिर उसके बाद उसके बाद कुछ जुनों मैं तूसको कहना कि तू गर्भवती हो गई है घबराकर वो तूस पर एक लॉरी चलागा और मतलब एक लॉरी तेरे नाम लेकर देगा वाल उसके बाद अपन दोनों शादी कर लेंगे अरे मांगी अरे बड़ी मुश्किल से राजी किया है मालू मैं अरे यह रही एक ही सांस में अपने पेट की टांगी में उडेल लो फिर से पीजा शेर बच्चे का है मेरे बच्चे को पैदा करने वाली का है अरे इस माकन की तंदा अरे तू का है रहे आजा मेरी तंदा मेरी दुनिया में बहुत बंधेरा हो गया है अच्चो का भल्ब जलाके पुझाला कर दे रहे हैं मेरी तंदा मेरी तंदा इसे कहते हैं फुल स्टॉप अब चांदनी और चिराख का होगा मिला जल्दी कर वरना आइडिया नहों जाए फिर आप गुरू सोईंगी कहा हम लोग अब मेरा मतलब है कहां सोईंगे तुम केविन में सोगी और मैं उदर चलो अब रहे खाती पीती है हम तुम ये जंगलने बंद हो और हती आजाए अब बापरे नाम लेती है आगया गुरू क्या है हाती चिंगाड रहा है तो चिंगाड ने देना तेरे गले में क्यों तकलीफ हो रही है सुंड में उठा कर कहीं पटक दिया तो गुरू अरे हाती सेयाना जानवार है कोई फाल्तू चीज़े नहीं उठा जा जल सोजा गुरू गुरू मुझे बहुत डर लग रहा है में तुमारे पास आकर सोजाओं ओहो क्या मुसीबद है जा जाकर उपर करिश में सोजा क्या गुरू लंबल मुझे पूरी पड़ जाएगी ओफ अगर पूरी नहीं पड़ेगी तो सुकर कर सोजारे जाए जाते हैं बाबा इतना बढ़कते क्यों हो गुर्णेट गुरू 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 क्या मुसीबद हैं आप क्या हुआ उर्णेट गुरू तो धाड़े मानने देना तेरे पेट में क्यों तकलिफ हो रही है? गुरू चलाग मारकर उपर आ गया और मुझे पंजी पंचे मार मार के चेर फटके मुझ्ट खा गया तो अरे शेर को मालूम है कौन सा जानवार खाना चाहिए और कौन सा नहीं तुझे खाकर शेर को अपने पेट खराब करना है क्या चाल जा सोजा फिर भेरेस क्यों लेने का गुरू नहीं मुझे बहुत धर लग रहा है तौबा कहा बस गया तौबा कहा है चल निचे आगर सोजा कहां सोगुरू तुम्हारी बगल में बगल में मेरा मतलब है कौन से जगा यह लादा बकॉास मत कर इधर सोजा तुम कितने अच्छे हो ना गुरू बहुत धंड लग रही है जड़ा अपनी चादर में आनी तो ना लगता है थोड़ी देर के बाद कहेगी कि मैं कुछी तकर सोजाओ आपको कैसे माल हुआ अबे चब मैं अद्वीव कोई होटल का कमरा नहीं देखने रही के डूनट जिस सब लगा हुआ है फिर भी घुसी जा रही है आके मुँ बंद करके सोजा अरे मा ये बगवान बहुत ठट लग रही है ओओ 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 ये ले चादर आख के लिए उड़ के सोजा थाँके गुरू इसके क्या सुरुरा थी ये खामों के तक्ली उठाने है अबश्च आप मने करके लेखे लेख भाइख भा पहुआव पंज़ से खरोप पन कप अढ़र रहे हैं! इज अप जाने कि अपला मेटारी जाने हैं! जाने हैं अपला मेता कि अपला प्रण जाने हैं! प्राव यर यर लो यर लो और लीजो वाव जवर भी कि यहीं है वो जाफिम के स्मगलिंग करते हैं बहुत दिनों से पूलिस को तुम लोगों की तलाश थी तिरा अब बताता हूं थेंक्यू फॉर यॉर काइंड इंफमेशन में स्वेश्वा थेंक्यू लेजा इसे लेकिन मैंने मैंने क्या किया रही है में थे खुश थे, खुश थे खुश को दो हैं है, खुश खाने से हुशत रह थे खुश स्फणनय और था थान किन फीर और रहे हैं चल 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 सिदे चल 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 बिटान कमपणी को जिए इस लाल फोन को हाथ मत लगाया कर अगर तुझे आखल नहीं आती है क्यों इस लाल फोन मेंसे कह लाल रंग की आवाज आती है फ्रांग नमबर अच्छार बोल रहा हूं गोपी नगर के पॉली स्टेशन से माज के साथ नहीं पकड़ा जा नहीं पुख्डा जा उच्छार बादक कि इसको नजाम कर दूगा पॉली स्टेशन में शेरा पकड़ा गया है उसको जमानत में चुड़ा कर लाम अगर एबात का ख्याल रहे किसी को पता नहीं चलना चीके शेरा पकड़ा गया को कि दाट लो भाई मेरा काम हो गया अच्छा दो गुरुमें चलता हूं पुदाहफेस्ट अच्छा आफेस्ट अधाव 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 आखेस्ट अधाव आज आजो आज आजो,hésitez प्यार में दूग जोगो यहां दुबोण, घराई आज कुछ भी हो जाए पुछे, कुछ ना, पुछना को दुर दुर आजाओ सनम संग्चण, ठुग जाओ सनम एक दुबे, सजा है तुन दूबे, मजा यह है चैन आये दिल को दूगो चाहे जितना वै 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 गुरु गुरु आजाओ गुरु प्यार में दुग जाओ गुरु कि भुरु तूरु फिस्ट कि भी अ कि मुद आजाओ चो कि मुद । छव LIKE, भी वी व Black छो कि ऑुरु ँितना BT एक तो बाहर की गर्मी थारा अंगारा लगे ऐसे में धीरा आना प्यार मुझके बरसाना जीवन से त्यारा लगे एक तो अंदर की गर्मी एक तो बाहर की गर्मी थारा अंगारा लगे एवसे में लिए ना, प्यारा मुच्खे परसाना, जीवन से प्यारा लोगे जुन जुन टगड़ा, जुन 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 घुरु घुरु आज़ु प्यर में है जुरु मिल गई बाहों से बाहे, मिल गई सासों से सासे, खुश्बुसी उड़ने लगी जहां से आना मुश्किल, जिन्दे की अपनी है थी, उस्रा हम उड़ने लगी मिल गई बाहों से बाहे, मिल गई सासों से सासे, खुश्बुसी उड़ने लगी जहां से आना मुश्किल, जिन्दे की अपनी है थी, उस्रा हम उड़ने लगी जूम जूम तगनगा, जूम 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 तुक्चा गुरू। प्यार में है। तुक्चा गुरू। प्यार में है। प्या हुआ। है। मैं लुट गई। बरबाद हो गई। मेरे जीवन की नहीं आमें खटा हो। अरे सब कुछ लुट जाने के बाद रोने चिलाने से क्या पाइडा यो भई क्या हुआ क्या हुआ अरे वो हुआ जो आज तक इस महले में कभी नहीं हुआ इसको एक ठैल छबीले नौजवान के प्यार हो गया इसका जिया बेकरार हो गया बेकरारी में लिमिट तोड़ दी और मामला सरथ के पार हो गया और इसी कारण इसको तीन या चार महने का गर्भ होगे मैं जब इसको पूछता हूँ कि आरे कौन है वो तो बजाए सीधा जवाब देने के उल्टी उल्टिया करती जा रही है अरे चंदा बता दे वो कौन है वो बादूर इंसान मैं हूँ जी आप ची ची ऐसा काम कभी कर नहीं सकते तो नहीं कर सकता आप सब लोग कहते थे कि मैं वो हूँ नै यह हूँ लेकिन वो लेह नहीं हूँ यह थाबत करने के लिए मैंने इसे गर्भवती बनाया नए ने बाबुजी आप इस लड़की के इख़त बचाने के लिए इसकी मदद करने के लिए किसी और की इख़त अपने सर ले रहें यह आपका बड़ा पन है यह बड़ा पन रही है दो बलके छोटा पन है इसके पेड में पंड़ाफ्टों चोटी से बच्चे का बाप तो यह राज है यह नहीं है अरो इस शचंदर के तेल से जलने वाले चिराग को बीच में क्यों डालती है जीदा मेरी आंख से आंख मिलाकर दिल से दिल मिलाकर मुझसे पूछ मैं तैयार हूँ मैं तुझे दिल के जोपड़े में राजकुमारी बना कर रखूँगा चिंता मत कर माकरन की चंदा चिंता मत कर अरे लक्षमी यह क्या आज इतनी सारी तरकारी किसके लिए काट रही हो आज मेरे भहिया आ रहे है और उन्हें यह तरकारी बहुत पसंद है अच्छा मतलब तुझे अपने भहिया से इतना प्यार है कि उनकी हर पसंद और ना पसंद का दुझे पता रहता है बिलकुल मेरे भहिया जो है वो मुझे मेरी जान से भी ज्यादा प्यारे हैं मालूम अच्छा, तो एक बात बताओ, जब हमारी शादी हो जाएगी और हम यह बस्ती छोड़के चले जाएगे, तब उनका क्या होगा? क्या होगा, हम जहां जाएंगे भहिया को साथ लेके जाएंगे, उनके बगर तो मैं कहीं नहीं जाओंगी और फर्स करो, अगर तुम्हारे भाईया तुम्हारे साथ आने के लिए राजी नहीं होए तो, तो मैं तुम्हारे साथ शादी का इरादा ही दिन से निकाल दूँगी, क्या? गुरू, तुमसे तुम्हारे बेहन के स्पीड बहुत जादा है अरे बेटा विश्व परताब, अगर मेरा बेटा आरून मुझे पहले बता देता, तो मैं तुम्हारे घर सर के बल आता इससे बड़ी मेरी खुशने से भी और का हो सकती है, कि तुम्हारी बेहन लक्षमी मेरे घर में बहु बन कर आ रही है तो मैं लगन का शुब मोरत निकल वाँ अरे बेटा, शुब काम में देर कैसी, कली मिलो पंडिस से जी देरा बेटा, जी देरा मैं पूछता हूँ शेरा, तुझे विश्वा से जगडा मोलेने की दरूवत क्या थी? अरे यार वे अपने गाड़ी में खुश्वा चिडिया बिठा के ले जा रहा था चिडिया? कौन थी चिडिया? अरे चिडिया का मतला बे खुश्वा लड़की कहा है? अरे वो लड़की ले जा रहा थो दूज को क्या करना है? पीचा करना की क्या थी? आईए आईए इश्वा पशाद जी परमाइए शक्र साहब यह मैं अपनी बेटी की तस्वीरे लाया हूँ यह दर आपने ड्राइवरों और क्लीनरों को दिखा ही है और उन्हें कहिए कि वो आते जाते रास्ते गाव शेरों में उसे तलाश करते रहें और नजर आते ही मुझे ख़बर कर दें कि इतने लंबे चक्कर वो पढ़ने किया जरूए थे कि इसको सीदे से अखबार में चपवा देते हैं एक दिन पूरी देश में खबर पहल जाएगी नहीं नहीं चक्कर साफ अब तक जितनी बदनामी हो चुकी है जितनी चोटे खा चुका हूं उतनी मेरे लिए काफी है अब अगर लोगों को पता चला कि मेरे पेटी घर छोड़के चली गई है तो मैं समाज में सर उठा कर चलने के काबिल नहीं रहूँगा शेरा, एए, देख यह लड़की अरे ठक, रही है वो चुड़िया शेरा, मेरे बेटी के लिए गलत शब निकला तो मुझसे बुरा कोई नहीं हो अरे क्या वकॉत करता यह इनकी बेटी है उनकी बेटी? शेर्ट जी, मैं मा पिचाता हूँ लेकिन पार्णर, इसी लड़की को मैंने विश्वा के साथ देखा है हाँ इसको? हाँ अब तक विश्वा घरा चुका होगा है हाँ रड़, वो तो कब का आ चुका है पीती लटवा अरे कहा गुजरे हैं? पहले ये बताओ, ये लड़की या कैसे और क्यों आई? क्यों? अब होते कोन है पुछने वाले? लटवा मेरी बेटी है इसलिए और वो मेरी होने वाली बीवी है इसलिए आगे तुम कुछ समझ गय होगा कि मेरी होने वाली बहु है किसलिए? ये सब जूट है, बक्वास है लटा एक गरीब लड़की है दौलत बालों के जल्म और रहताचार से तंग आकर अपनी इस्ट बचाकर भागाई और मैंने उसे सारा दिया है शर्णब बात बनाने की कोशिच कर रहा है क्या तुझे पता नहीं था लटा मेरे बेची है हर रोज हमारा माल ठक्र साब के ट्रक में ले जाता है और फिर भी तुझे पता नहीं मैं कौन हूँ अललता किसकी बेची है अरे साब जानता है यह बहुत बदमाश किसम का करेक्टर है इसना बहुत गयरी चाल चली है लटा को अपने प्यार के चक्र में फास कर आपकी जाहदा गौलब करने के खौब देख रहा है कमीना ठकर साब विश्वा मैं तुमसे आखरी बार कह रहा हूँ कि अगर तुम्हारे मन में खोट नहीं है एक अमीर बाप की बेटी का हाथ दौलत के लालच में नहीं थामाए तो तुम इज़त के साथ लटा को अभी और इस वक्त हमारे साथ रवाना कर दोगे सुना तुमने यह लोग क्या कह रहे है सच तो यही कि मैं करेब नहीं हूँ एक अमीर बाप की एक लोधी बेटी हूँ मगर वो दौलत उनके महल उनके एश्वाराम उन सबको अपने मर्सी से छोकर मार कर आई हूँ तो फिर तुम मुझसे जूट क्यों बोली अगर मैं सच बता देती तो तुम मुझे उसी नरक में दुबर भेश देते जहां से मैं जहां से मैं बड़े मुश्किल से जान बचा कर आई हूँ अब मैं उन्हों को क्या चबाद दूँ मुझे पर जूटे इल्सम लगाए गये हैं उनको घरत कैसा साबित करूँ ऐसी जिंदेगी मेरे लिए मौट से भी बत्र है मैं अभी उन लोगों से कहती हूँ कि मैं अपनी दावलत और जैदा चोड़ने के लिए तैयार हूँ क्या तुम मुझे सहारा देकर उसे शादी करोगी एक शरीफ लड़की मजबूरी और बैबसी में तुमसे पूछ रही क्या मुझे बर्बादिया और तबाई से बचाने के लिए तुम्हें मर्दांगी नहीं पिदाजी ये किस टाइप का आदमी है लड़की लाने गया था लखड़ी लेका रहा लटा आप लोगों के साथ नहीं जाएगी यागा नहीं जाएगी लगता है ये अंदर जाकर लटा को डरा दमका कर आया है है इसलिए बाहर आकर हमें भी आखें शिका रहा है नहीं पिताजी ये जो कुछ कह रहे हैं विलकुल सच कह रहे है ये मेरे दिल के आवास है मैं खुद उस नर्फ में वापस नहीं जाना चाहती लताविती ये तुम क्या कह लिए अपने बाप के घर को उसके अर्मानों को यह इज़त दे रही हो और आप बाप होने के नाते अपनी बेटी के अर्मानों का और उसके जिंदगी का कौन सा कहल र कुछ मत किजिएगा सुम्धिया आप लोगने लता का जवाब अब जिस रास्ते से आप लोगे आये थे उसी रास्ते से शराफत से वापस लौट जाईए बाद अच्छी बढ़ाई है तुमने इसको में इसी पट्टी पढ़ाने वालों को उनी की पट्टियों में लपेट और खुशी से लता को ले जाएं अब जाएं इसने तो अपना टाइप बदल दिया अब क्या करें जो आदमी एक टाइप का होता है उसको दूसरे टाइप से माना चिसको अखलमंदी का टाइप करें तो पिचाट तो देखता रहें फिश्वा बशाजी आप चिंदा मत कीज अच्छाना है वो तरीका मैं अच्छी तरह जानता हूँ ऐसे गंदेलों की मूलक कर हम अपने जबान और अपने शब्दों का अपमान करना नहीं चाहते चलिए चलिए विश्वा से टकराना तुम लोगों के बस की बात नहीं है वो आग है और तुम लोगों सुके तिंगे की तरह जला कर खाक कर देगा अरे शेरा भी कुछ कम नहीं है उसाग को बुझा कि उसका नम निशान मिठानूगा पजूल जिद मत करो यार सुनो तुष्वा की बच्चे को मौत की नीन सुला दो अलाता को उठाकर लेआओ कि उसको कुर नही है कुरू.. कुरू कर दो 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 कर कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो तुम्हारे भाईया घर पर नहीं है तो यहीं तो सोच कर आया था कहीं तुम अकेले में तर तो नहीं रही हो मुझे कोई डर्वर नहीं लगता तुम जाओ जाता हूँ यह क्या तुम तो और नस्तिका रहे हो अरे अब तो तुम्हारे भाईया भी हमारे शादी को मान गये हैं मान गये हैं तो सोचा था एक छोटा सा बोसा मिल जाए तो यहां दो अधर बिंद्य कोई और जो कॉछारे कोई भी तो डिला पाचे एप मैंद्यशने आरह दो लोलाषा यहां एका तयुक्रेका करे। मेरे ज हैं प्लागी का ब्लाष को कहानी जो भी है यही सुना दो ना घर जाने की चाह दूरत है वो क्या है वो जो तोता मैना की कहानी की किताब है ना वो घर पर पड़ी हुई है इसलिए काले इमाओ वह काटी में पेर चुप गया देखाए बजारा आओ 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 दर्द उस पेर में हो रहा है और काटा इसमें देखो आओ लगा इसेटी के लिए ऐसेटी लिए भी दीखो न ऑदीखो करतेर भी आचाए क्षु किसने कद दॉग कि दिभी पर आओ कौन अरुज़, बोलो कौन, यह करके, आत्मी, अरुज़, अरे, यह कौन, यह किसी उठा गायो, यह तो विश्वा की बहर, अरे, मैं तो वाबर, अरे, पकड़े, पकड़े, उसको लिए, तो हम लोग पर बात हो जाएंगे, अरे, थारे, पकड़े! कूए है... घ patron कॉए है... लुट में लुट समय लुट समय! लुट समय! यहाराइ! हुआ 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 है पुआ हुआ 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 तुमने तलवार से दूसरा वार किया और बिल्ला को माड़ा है ना बोलो विश्व परताब यहीं हुआ था ना खोगले तरिकों से मुझे बेगुना साबित करने की कोशिश मत किजिए जेलार साब अगर हो सके तो उस सिकंदाल अल्ठकर और उस कुत्ते शेरा को मेरी बाजू वाली कोठ्री में रख दीजिए फिर मैं आपको बताऊंगा कि बाकी कहानी क्या थी और अखली कहानी क्या होग कहां जा रही हो बैटी कोट जा रही हो तुम नहीं जा सकती बैटी समाज में तुमारे बाप की इज़त है नाम है और अगर लोगों को पता चला कि तुम उस कातिल विश्वा को जानती हो उसके घर रहे चुकी हो तो बरसों की बनाई हुवी इज़त नाम सब बदनामी की आग में जलकर खाक हो जाएगा बेटी मैं इसे जुटे नाम और इसकी बिल्कुल परवा नहीं करती जो किसी गरीब इंसान के लिए मोत का भंदा बन जाए मैं जाओंगी जरूर जाओंगी ठीक है अगर जाना ही है तो जाने से पहले एक काम करो मुझे जहर ला करवाई शुरू की जाए मिस्टर राम उतार क्या आपने मुल्जिम विश्व परताब को बिल्ला का खून करते हुए देखा इस सवाल का जवाब देने से पहले मैं खुद इस अदालत से सवाल पूछना चाहता हूँ क्या मुझे वो सवाल पूछने की इजाज़त है आपको यहाँ सवाल पूछने के लिए नहीं जवाब देने के लिए बुराया गया है पूछने दीजिए क्या पूछना चाहते हैं आप देवी जी कानून की कुर्सी पर बैश कर इंसाफ करने वाली देवी पहले मेरे साथ इंसाफ कीजिए मेरे जवाना बेचे का किसी ने खून का तिया मेरे बेचे का गत्ल किस ने किया क्वन है उसका गत्ल हुआ ऑगर इन जवालों का जवाब जानने के कोशिश की जाए अगर आगर दो नहीं मियर्ए इन सवालों के जवाब भी अधालत के सामने खुद बहुत खुल करा जाएंगे मेरा जवान बेटा चिता की आग में जलकर राख हो गया लेकिन मेरे बेटे की मौत के जिकर तक किसी करून की किताम में नहीं है गवाज जिस कतल का जिकर कर रहा है उस कतल के बारे में पूलिस डिपार्टमेंट ने कोई तहकीक आप की योर अनर इस वक्त बिल्ला का गत्र हुआ उस से थोड़ी देर पहले मुल्जिम विश्व परताब की छोड़ी बहन लक्षमी और गवाज का बेटा अरुन जो दोनों दोने से प्यार करते थे मूर्द पाए गए ये मौते फुशी थी या कतल ये पता नहीं चल पाया हो सकता है कि मुल्जिम विश्व परताब को उन दोनों का प्यार उनकी मौद के बाद किसी ने मुझम के प्यार में रुकाउटे पैदा की होँ इसलिए मैं जबूर होकर उन ट्रिार करने वालों ने खुद कुछी कर लिया लूर२र। उनकी मौत के बाद किसी ने मंद्ज्इम विशु परताब को बहकाया कि बिल्लाही उनकी मौत की वजह उनकी मौत का दिम्मेदार है और बिल्लाही कातल है बगए च्छान बिन किये हुए मुल्जिम उसको सर समझ बैटा और खुसे से बागल हो गया इसने तलवार लेकर बिल्ला को फटर लिया और उसी तलवार से लग लोहान करके उसका गत्र कर दिया उसे खत्म कर दिया यूर अगर ऐसे खतरनाक मुझरिम और कातिल के साथ तानून जरा से भी नर्वी बरतेगा या अजाद छोड़ देगा तो इस समाज में शरीफों के रहना ना मुम्किन हो जाएगा अब तक पाबलिक प्रोसेक्यूटर ने ना तो कोई धंके गवा पेश किये हैं ना कोई थोस्थ सबूत पेश किये हैं फिर आप इसे किस बिना पर गुलेगार कह सकते हैं सबूत है यूर अनर ये रही वो तस्वीर जो बिल्ला के गटल के वद खैंची गई थी और ये वो तलवार है यूर teलवार है यूर आनर जिसके बिल्ला को पत्ल किया गया लिए फिंगरप्रिंट expert के रिपोर्ट के मताबिक इस तलवार पर सिर्फ मुद्दि मल्सिम की उंग्लियों के निशान है और ये वो रिपोर्ट हादिर है आपके सामने योर अनर ऐसे गुनाकार और खून की होली खेलने वाले के लिए सिर्फ एक सजा है और वो है सजा मौत फासी मुल्दीम विश्य परताब तुम्हे अपने बचाओं में कुछ कहना है जजसाइबा अब तक बहुत कुछ कहा और बहुत कुछ सुना जा चुका है मुझे अपने बचाओं में कुछ नहीं कहना सिर्फ आपका फैसला सुना चाहता हूँ लोरान अगर ऐसे खतरनाक मुझरिम और कातिल के साथ कानून जरा से भी नर्मी बरतेगा या अजाद छोड़ देगा तो इस समाज में शरीफों के रहना ना मुझर हो जाएगा ऐसे गुनाकार और खून की होली खेलने वाले के लिए सिर्फ एक सजा है और वह सजा मौत फासी पिछले मेने नविंबर की रात एक तारिक को बिल्ला नम के वेक्तिका मुल्जिम विश्य प्रताप ने कतल कर दिया इस मंदर को कई लोगों ने अपनी आँखों से देखा उस बुनियाद पर ये मकदमा आदालत के साबने पेश किया गया था पाबलिक प्रोस्टेक्यूटर ने फिंगर प्रिंट एक्सपार्ट के रिपोर्ट के जरीये ये ताबित करने की कोशिश की कि मरने वाले ने जिस तलवार से अपनी जान गवाई थी उस तलवार पर मुल्जिम विश्य प्रताप के निशान थे लेकिन इतने गवाउं की बैना सुनने के बाद स्रिफ एक कलवार पर उंगलियों के निशान के बिना पर किसी को गुनेगा ठहराना कानूनन गलत होगा प्रोसिक्यूटर ने इस अपील पर मुकदमा दायर किया कि कई लोगों ने विश्य प्रताप को कतल करती है अपने आखों से देखा मगर एक गवाने भी इस बात का आदालत के साब ने इकरार नहीं किया इसलिए बेनिफिट आफ डाउट की बुनियाद पर आदालात इस मुकदमे को खारीच करती है और मुल्जिम विश्य प्रताप को बाइज्जत बरी करती है झालत की को विठां पर्याद लिए राट देल देराद थेल मुで पारास अगया यहाईव पैसा कि हें बजत की लेहा खाल vinden अच मैं है I want to meet somebody I want to meet somebody I want to meet somebody मुझे तोड़ दो, मुझे माड़ दो मुझे माड़ दो, मुझे तोड़ दो मेरी बाहो को मरोड़ दो मुझे माड़ दो, मुझे तोड़ दो मेरी बाहो को मरोड़ दो I want to hit somebody I want to eat somebody Nevertheless, आई डिह लंगी, तुझे लिए उनलाक flavored», य॥ा रिलकी, भी आण्रूयाने थे लिए भी में लिए लोर्डे को आपặ Waई, य॥ा सम्पड से क्या गया दोिए लिंग ३। आवलाद टूए अड टोर्डे कोम्ई दूए. I want to hit somebody, I want to love somebody, I want to miss somebody This is where I love somebody, I want to love somebody, I want to love somebody प्रूत्पमात्तमाद्रेकल प्रूत currency गर्वास्त उसक्त जोजेकल आजयर्वात्तमेजक्त ऐसने जोड़ा ऑलकाई आजयर्वास्त सुन्पमान psychology ngay to लाला लाला I want to hit somebody I want to eat somebody I want to crush somebody Tujhe mood Tujhe tol do Tujhe tol do Tere baaho My Marod Tujhe mood Tujhe tol do Tere baaho My Marod I want to hate somebody, I want to love somebody, I want to meet somebody! ख्णम के लोगने भी मुझेज़क करना। हुसम उतारे तेरा मुझे को बगावत पर खोजाओन दिवाना पीके तेरा दहर हुसम उतारे तेरा मुझे को बगावत पर हो जाओ न दिवाना पी के तेरा जहर कसलो कसलो तुझे को ऐ गाल दिल पर कि न दिल था गुशन दिल पर आल दिल तुझे को आल दिल तुझे पेंगे संबड़ी, I want to love somebody, I want to love somebody शरूप! विश्वा, विश्वा, छोड़ दो इसे, छोड़ा उसे, क्या हो गिया तुमको? इन लोगों ने मुझे माट डाना लता, खत्म कर दिया मेरे दिल को मेरे वजूद को, अब सिर्फ एक ही आस पर सिंदा हूँ कि मुझे इन लोगों से बद्ला लेना है कानून ने तुम्हे बेकसर ठेहरा कर फांसी के भंदे से बचा लिया, लेकिन सर्च क्या है वो सिर्फ तुम्हारा दिल जानता है, एक जर्च की महरबानी और दया ने तुम्हे बचा लिया, और उसी दया और महरबानी का अपमन करना चाते हो, एक नेक और शरीफ इंसान ब बलकि तुम्हारी गल्फेमी है, अगर वो सचना होता, तो वो जर्च जिसने तुम्हे बाहिजद बरी किया है, उसने इस्तिफा क्यों दे दिया? तुम, यहां कैसे आना हुआ? मैं आपसे एक सवाल पुछने आया हूँ, आपने मुझे गुनेगार क्यों ने इठराया, बरी क्यों कर दिया? यह कुई सवाल थोड़ी हुआ, तुम बेकसुर थे, किसी लिए बरी कर दी गया है, पहत सौल? यह जूट है, अगर यह सच होता, तो आपने अपने होदे से इस्तिफा क्यों दिया? क्योंकि कानून से विद्रो करने के एसास ने आपको जच की पवित्र कुर्सी छोड़ने पर मजबूर कर दिया, शर्दा दिवी शराफत की खालो रहे हुए ये बैमान, इंसानियत के नकाब हो रहे हुए ये शैतान, ये रक्षर्स, जिन्होंने हस से बढ़कर जुन के है, बेगुन्हों के खून को पानी की तड़ा बहा है, इनके मुकाबिले में तुम्हारा जुन तो कोई हैस्यती नहीं रखता, अग कानुनन जिस बिल्ला को उमर भर जेल की सलाखों के पीछे होना चाहिए था, वो बिल्ला अजादी की जिन्देगी गुजर रहा था, तुमने उसका कतल कर दिया, जो साजा उसे अदलत ना दे सकी, वो साजा उसे तुमने दे दी, मैं जानती थी कि ये कतल तुमने अपना ज ज़्जद बड़ी कर दिया है, स्रीप इसलिए, कि उसी बाहने, उसी बाहने एक गुनेगर को उसके पापो की सजा तो मिल गई, साथ साथ मैं ये भी जानती थी कि मैं जो गलती कर रही हूं, वो गलती एक दिन बोच बनकर सारी दुनिया के समने मेरा सर जुका देगी, फिर वो ने एक शानदार प्रोग्राम रखा है, कानुनन जिनके हातों में हात कडिया होनी चाहिएती, आज वो हात मुझे फूलों के हार पैनाएंगे, चलो, तुम भी चल कर वो तमाशा देख लो, आओ इसलिए के शार्दा देवी, जिनने जट की कुर्षिट करते हैं, तालिया दोस्तों, आज बड़ाई मनूस दिन है वो इसलिए के शार्दा देवी, जिनने जट की कुर्षिट कर कई साल तक बहुत आहम वसले करने भी बाकी थे, इन्होंने अपने ओदे से इस्तीफा दे दिया है और कानून के दुनिया में एक ऐसी खाली जगा छोड़ दिये, जो कभी भरी नहीं जा सकती खेर हम इनकी कोई सेवा तो नहीं कर सकते, लेकिन आपने फुर्जद के आउकाद में बैट कर अपने फैसलों को सुना करें, इसका हमने इंजाम कर दिया है मैं ये टेप रिकॉर्डर का नाची स्तोफा अपनी तरफ से इने पेश करता हूं, इसमें इनी का सुनावा एक फैसला इनी के आवाज में रिकॉर्डड़ है, मेरी आप अधरा से गुजारिश है कि बड़ी शराफत और तवी से इस फैसले को सुनिया कर दो, अधरा बटन के गुजर रहा था, तुमने उसका कदल कर दिया, जो साजा उसे अदलत ना दे सकी, वो साजा उसे तुमने दे दी, मैं जानती थी कि एक आदल तुमने अपना दाती बड़ा लेने के लिए क्या होगा, उसके बावाजूद भी मैंने तुम्हें बाहिजद बढ़ी कर दिया जान दे रहा कर दिया, जान देवी की जगा, उनका उदा समानने वाले जस्स चकरवरती साथ, इस बेजबान टेप रेकॉटर की आवाज सुनने के बाद, आपको पता चल गया होगा, कि शार्दा देवी ने वक्त से पहले इस्तिफा क्यूं दिया, आपको ये भी पता चल होगा, कि इन्होंने अदालत में ऐसा अनोखा फैसला क्यों सुनाया, इसलिए आप बताईए, कि जच की मुक्दस कुर्जी का अपमान करने वाली ये शार्दा देवी गुनेगार है ये नहीं, फैसला आप सुनाये, क्योंकि कानून के फैसले जच के होटों से अच्छे करना इनका गुना है, मुझे बरी करना इनका कसूर है, तो ग्रिफतार कर लीजे मुझे, तनाहिया हद कड़ी, अभी नहीं, अभी तो कानून के साथ बदसलूकी करने वाली जच पर मुकदमा चलेगा, तुमारा नमबर अभी दूर है, चलिए मैड़ मेरे पोपर, इस से क् पिंजरे को तो तोर कर बाहर आजा, मेरे पोपर, आप इस सांसे साइन कर दीजे, क्यों, इनका आपरेशन करना पड़ेगा, वाना इनकी जान को खत्रा है, तो इसकी जान को खत्रा है, यह भले ही मर जाए, लेकिन, लेकिन मेरे बच्चे को किसी भी आलत मा बचा लो, नहीं मुझे किसी भी आलत मा बनना है, जल्दी करो, पिताजी, पिताजी, आप दादाजी बनने वाले हैं, अरे जीओ, मेरे राल, तू तो ऐसे करा है, जैसे मुझे चाटा कमपनी का पारिक बना दिया, अब आप खुश नजर आ रहे हैं, अरे खुश, आज तो मेरे खुशी कमा मेरे खुश खबरी, मुझे करें सुनाई, खुश खबरी, कैसे खुश खबरी, अरे मुझे समालू है, कि मेरे बाबु मा बनने वाली है, नहीं बाबु जी, ऐसा सव भाग्य कहा, जो मैं कभी मा बन सकूँ, यह खुशी कमारे उचल आ तूसरा जुका रही है, यह चकर क्या यह निया रिकॉर्ड मैंने काइम किया है, वो अपनी धाबे वाली चंदा ना चंदा, वो सरकारी हस्पताल में मेरे खुशूरत बच्चे को जनम देगी है, चंदा, तेरे बच्चे की मा बनने वाली है, अपे खच्चर, नालायक, गदे, उन्हे मुझे, बेंजोरी की अपे खच्चर, नालायक, तू बच्चा पैदानी कर रहा है, बलके मेरे दुनियों पर गिरने मुला है, तब माम पैदा कर रहा है, अगर तो ने मुझे पहले बच्चा पैदानी होता ना, तो मैं चंदा को बेंस लोरी के बिले ठाग लिए के दबा कर देता, भलूम, पित अंदर चा, अंदर क्या, अंदर चा अंदर, अंदर, अंदर चा, अंदर, अंदर क्या, अंदर, अंदर, मैडम, विश्व परताफ आपसे मिलने आए इनसाफ की मूर्ती आज जेल की सलाखों के पिछे खैदी की तरह जिंदेगी गुजा रही है यह मनजर तुम से देखा नहीं जाएगा विश्वा तुम जाओ यहादी नहीं मैडम नहीं आपकी इजद आपकी मरियदा टुकड़े टुकड़े हो गई आपका नाम आपकी शौरत मिट्टी में मिल गई आपकी बेजदेती हुई जग हसाई हुई और यह सब यह सब मेरे करण हुआ है जब लोग आपका नाम लेकर हसते हैं तो मुझे ऐसा लगता है कि उस हसी में से एक सच झाग रहा है और वो हसी खंजर बनकर मेरे सिने को छेट का निकल जाती है और मुझे साहनी जाएगा मैडम मैं आज ही अदालत के नाम एक दर्ख्वास भेच रहा हूं कि मैंने आपको धंका कर अपने हक में तैसला देने पर मजबूर किया है अपनी दोश है मैं अपने कसल के इसाम को कबूल करके खुद को कानून के हावाले कर दूँगा मैडम लिश्वास तुम्हें देखकर मुझे कुरुष शेत्र के भैनेच युद में अपने संबंदियों को मुकाबिल पाकर हत्यार फेकतेने वाले अर्चुन की याद आ रही है मैंने तुम्हें इसलिए बेकसूर ठेरा कर बड़ी नहीं किया था कि तुम बुच्दिलों की तरह घुटने टेक कर दोबारा कानून के आगे हार मान लोगे मैंने इसलिए अपने कुर्सिफी स्थफ़ा नहीं दिया था कि तुम दुख से घबराकर वक्त के आगे अपना सर चुका लोगे यहां होने के बाद मेरी हर साथ मेरे खून का एक कत्रा पुकार पुकार कर कह रहा है कि विश्वा उठ बदला ले मिटाते सालीमों की हस्ती जडाकर राक कर दे शैतानों की लंका और मेरा जमीर कह रहा है कि रुख जा भरना तरे बदले की आग एक परवित रात्मा की छिता बन जाएगी एक देभी बली चड़ जाएगी इसलिए अपने जमीर की आवाज सुनकर मैं अपने हार वाने लिए मजबूर हो गया। विश्वा बीटा मंने पर मजबूर करने वाले तुमहारे जमीर को मैं अपने जिंदेगी की एक कहानी सुना तो उसे सुनकर तुम ज्वाला मुखी की तरह फूठ पड़ोगे या कार्यों की तरहार मान लोगे इसका फैसला तुम्हें करना है यह उन दिनों की बात है जोग मैं क्रिमिनल लॉयर की हैसिय से प्रैस्टिस करते ही शार्दा आज एक अजीब किस्म के पोस्ट मौटम का केस मेरे पास आया एक और जिसके दो बच्चे थे एक शैतान ने उसकी इज़त लूटी और बाद में से माड़ा अभागन पहले विद्वा थी पिचारे बच्चे भी अनाथ हो गये उसके साथ हां यह ख़ब मैंने आज के मैं आपने पढ़ा होगा के सावीत इराम के एक औरत के किसी ने इज़त लूट लिया और बाद में उसका खून कर दिया हाँ पड़ी है वो लड़की अपकी बेहन थी जी नहीं तो क्या हूँ आपकी बेटी थी नहीं तो पिर आपका इस केस के साथ क्या संबंद है यह अग अगर तुम यह कहने के लिए हो कि मैं किसी का खून करके आया हूँ और पैसे आपकी जेब में डालकर वो खून आपके काले कोट से पोचना चाहता हूँ तो यह कानून का अपमान है और आडवोकेट शार्दा यह कभी सहन नहीं कर सकती इसलिए जिस रास्ते से आया हो उसी रास्ते से वामस चले जाओ जाता हूँ बड़े आराम से जाता हूँ और साथ में यह भी कहके जाता हूँ कि इस देश में वकीलों का काल नहीं है पैसे फेकूंगा तो तुमसे जादा चाला अक और अकलमन वकील खरीदूंगा और अपने आपको बेगुना थाबित करके दिखाऊंगा आप देखते रहिएगा अगर आप मुझे दो लाक रुपिया दे सकते हैं तो मैं आपका ये केस अपने हाथ में लेने के लिए तैयार हूँ तो येस सिंगल पेहमेंट लेडी कैश थैंक्यू थैंक्यू अधित आ grandma मिस्ट्र से कंदर लाल ठकर जीू आपने आज तक कोई पाप कोई जुरुम नहीं किया है नहीं बिलकुल नहीं कभी नहीं झाज तक किसी आखुअ अखुआर में आपके बारे में कोई घलत खाबर नहीं छपियाए आपकी शादी होगी यहां दो बच्चे हैं मेरे छोड़े छोड़े अब देखी ना दो बच्चों के बाप पर एक विद्वा की हिजदत लूटने के इल्जाम लगा दिया कितना जूम है आप ही बताईए मिस्टर सेकंदर लाल ठककर बगर आग के कभी धुआ नहीं उठता यह कहा बद तो आपने सुनी होगी जी अभी तक नहीं सुनी सुर्गी साबीतरी देवी को आप जानके थे जहां उसका पती मेरे ट्रांसपोर्ट कंपणी में ड्राइवर की ऐसे से काम करता था वो के बैक टार के नीचे आकर को चल गया और वहीं फड़बाडा के मर गया वहाँ दुख्वा मुझे और उस ट्राइवर की पत्नी अपने पती की अचानक मौत से विद्वा होगी उसके बच्चे एतीम होगे बच्चों का पेक पालने के लिए उसके पास एक फूटी कौडी नहीं थी ऐसी हालत में वह एक दिन आपके घर आई आपके पैर उपर गिरकर आपसे दय की भीक मंगने लगी तब आपने उससे ये कहा कि वह एक रात अगर आपके साथ गुजारे तो आप उसकी जोली नोटों से भर देंगे सही है ना आप मेरी वकालत कर रही है कि मेरे कहने का मतलब यह है कि आपके दुश्मनों ने यह कहकर आपके उपर इल्जम लगाए ना अब इस बात में इतनी सचाई है कि वह अरयत रात के वक्त पैसे के लिए आपके घर आई और आपने बड़ी शराफ़त से उससे ये कहा कि रात के इस तरीके की बात नहीं करते हैं सुबह ओफिस में आकर करना बिछिया का में यह संजा कर आपने घर से रहाना कर दिया थीक रात के आठ बबच कर 40 मिनिटुट पर अब यही मत मैं यह सब आपके भले के लिए कि पूछ रहे हूं कुल अब जवाब दीजी है जिज दिया उस मैं बुलाए जाने की हिजाज़त चाहती हूँ परमिशन ग्रेंटेट डॉक्टर स्रीकांट स्वारगी असाभी स्रीदेवी की पोस्त मॉटम की रिपोर्ट से आपको क्या पता चला रिपोर्ट से साफ जाहिर है कि उसके साथ जबरदस्ती की गए और उसके बाद उसकी हत्या कर दीगे क्या आप बता सकते हैं उनकी हत्या तक्रीबन कितनी बज़े हुई होगी यह कोई आज बचकर 40 मिट के आसपास उसी वक्त यह खटना हुई अब जा सकते योर अनर डाक्टर स्रिकान का बयान सुनने के बाद जरा गौर कीजिए इस पापी ने सावित्री देवी को अपनी हावस का शिकर बनाया और वो राज दूसरे ड्राइवर पर जाहिर हो जाएगा और इसकी जिन्दीगी खत्रे में पर जाएगी इस डर्श से इसने सावित्री देवी की हत्या करते ऐसे नीच लोगों को बेकुसुत सावित्र करने की कोशिश भी करना मेरा जमीर गवारा नहीं करता ऐसे गिर हुए इंसान का केस लड़ना कानुनी तालिम का अपमान करने की बराबर है इसलिए मैं इस केस्ते अपना नाव वापस लेती हूं और मैंने जो आदालत का किन्ती वक्त जाय किया है उसके लिए माफी चाती हूं और आदालत से यह दर्खात करती हूं केक बिद्वा और गरीब औरत की मजबूरी का पायदा उठाकर इसकी इजड़नत लोटकर उसकी हुण करने वाले इस दुरे में भब मेरस की जाने लिए विया जहां सिफुरह प्लोटके के लिए अपने हां से ऑपन एस पेघ़ने इस फामें जाने लिए उस्टन म्हामाइए उसम जाने लिए मैंने सो Bäntagkå, मैंने मैंने जाने लिए उसके मुजे दोका दे कर मेरे पैसे ले कर तुम्हारे पैसे मेरे पास नहीं है अपनी आधुत के शैतन पर उने जिस सावीत की देवी को बली चाड़ा दिया मैंने तुम्हारे सारे पैसे उनके बच्चों के नाम fix deposit में रखा दिये है दुनिया की किसी भी आदलत में तुम्हारा मुकदमा पेश होता वो तुम्हें सदा देती लेकिन कोई भी आदलत सावित्री देवी के आनात बच्चों की परवरिश नहीं करती हो सकता है कल हुआ हालत से मजबूर होकर चोर बन जाएं गुम्राव हो जाएं इसलिए कल समाज में दो चोर दो मुझरिम और ना पैदा हो मैंने आज ही तुम्हारे पैसे से उन्हें गुम्राई के रख्ते से रोक लिया उनके भविश्य को बचा लिया आप अपने भविश्य की चिंता कीजिए वकील साहबा मुझे हट कडियां लगवा कर जेल के काल कोटड़े में पहुंचा कर अपना सन्फक्र से उचा मत कीजिएगा मैं वापिस तो जरूर आउंगा सिर्फ मेरे वापिस आने का इंतिजार कीजिएगा फिर देखना तमाशा चला मैंने सुचा तीन साल की कड़ी सजा के बाद ठकर अपने के पर पश्टाएगा अपने गुनाओं का प्राश्चित करके सीधे रस्ते पर आ जाएगा लेकिन ऐसा नहीं हुआ जेल की कड़ी सजा ने उस गुनागर के जहर को और भी गड़ा कर दिया एक दिनों जेल से खतरनाक जहर एले साब की तरह निकला बगले की आग मन में लेकर मेरे घर आया वो दिवाली की रात थी अरे वा ये क्या ये इंसाफ की बूर्टी है इस इंसाफ की देवी ने जिसने मेरे बेटे को जनम दिया है उसे आज दिवाली के मौके पर इंसाफ की देवी का लॉकेट तोफे में देना है ताकि बड़ा होकर वो भी अपनी मार की तरह सच्चाई के रास्ते पर चले इंसा तक कर जेल से वापिस आ गया अब नहीं सर उठाने के गाबल रहेगा और जुकाने के गाबल रहेगा क्योंकि आज के बाद इसका सर ही नहीं रहेगा छीले इस बच्चे को कर दो कर दो कर दो मैं तुम्हें मान जाओंगा कर दो कानून और समा से वाफा दरी करते हुए मैंने अपना पती खो दिया अपना एक साल का बेटा गवा बैठी जिसका अज तक कोई पता नहीं चला और फिर ऑलाद की जगा अपनी गोद में कानून और इंसाब की परवरिश करने लगी मन में उत्ती ओलाद की याद को लोडिया सुना सुना कर सुलाती रहे अखेले में अन्नाय और सुलम पर हसु भाती रहे इक उखिल होते हुए कानून की रक्षक होते हुए भी है मैं उस राक्षर सिकंदर लल ठककर का कुछ नहीं बिगार सकी उसे कोई भी साता नहीं दिलवा सकी तुम हाविश्वा तुम अगर तुम से हो सकी तो उन देंदों को सुबूत और गवाओं के साथ आदालत में घसीट कर लाना और उन्हें उनके गुनाओं की सजा जरूर दिलाना उस सिकंदर लाल ठककर से कहूंगा की सिंदगी की घडियां किना शुरू कर दे क्यूंकि तेरी गुनेगार सिंदगी के दिय में आपका तेल खस्व मोचुका है विश्वा ये लॉकेट तेरे बच्पन की निशानी है इसे सम्हाल कर रखना बेटा मेरा समय पूरा हो चुगा चुना आज से दस बरस पहले की बात है आज से देवाली का तोफा समझ कर मैंने अपने गले से लगा लिया और अपनी बेटी लक्ष्मी के साथ तेरी पर फिरश की अब अपनी बेटी लक्ष्मी को तुझे सौंप कर जा रहा हूं अब तो ही इसका तब कुछ है इसका ध्याम लगना विश्वा इसकेस की कारवाई पूरी होने तक श्रीमत इशारदा देवी किसी भी हालत में इस शहर की सरद के बाहर नहीं जा सकती हैं इसी कंडिशन की बुन्याद पर श्रीमत इशारदा देवी को जमानत पर रहा करने का हुक्म दिया जाता है हुआ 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 है जाम की लुक्रान की लाता ही नहीं जाता है कि मेरे बच्ची यह लाया इसे पित के संतून आ जबर श्रीज़ाए प्यार को जो पान असका हुआ हुआ उस बैटे ने रखा है मा की ममताको जो तरस्ता रहा उस बैटे ने रखा है गरीबी और मुफलिसी की आग में जल जल कर अपने आप बड़े होने वाले गुम नाम बेटे ने रखा आए इसका मतलब तुम अगर वो बदनसी बहुरत तुम हो जो अपनी कोक से पैदा होने वाले बेटे को लोरी गा कर सुला ना सकी तो इतने बरसों तक मा के प्यार और उसकी ममता के लिए तड़प तड़प कर जिन्दा रहने वाला वो बदकिसमत बेटा मैं हूँ एक ननी से जान की परवा ना करते हुए उन राक्षसन उसकी जान लेनी चाहिए लेकिन भगवान की ये मर्जी नहीं थी इसलिए वह बच्चा जिन्दा रहा जिसे एक नेक दिल इनसान ने अपने हाथों से पाल पूस कर इतना बड़ा कर दिया मा इतना बड़ा कर दिया पेटा मा मेरा मन्ना पीटे मेंने आज तक जिस निये देपता पर भरूसा किया था जिस धरम देपता पर बिश्वास किया था मैंने कभी सोचा भी नहीं था कि वो वो मुझे एक दिन मेरा बेटा वापस दे दिखा मैं आज तक बिना किसी खौईश के एक लाश की तरह जिन्दकी गुजर रही थी लेकिन आज, आज सुचे पाकर मुझे एक नही जिन्दकी मेरी नहीन जिन्दकी तो मैने ही मां मुझे मिली है आज तुम्हारे चन्नों की सोगन खाकर कहता हु मां उन कातिलों से अपने पिता जी के खून का पत्ला लेकर रहा हूंगा अपनी मा के दुख और तड़प का हिसाब चुका हूंगा मुझे आशित बदे मा के मैं कानून की आखों से पट्टी हटा कर उसे असली मुझरिम की शकल दिखाऊंगा मुझे आशित बदे मा मुझे आशित बदे इस हाथ की रीखा तो बदाती है या आप त्रिकोन पर बली हो जाएंगे पिता जी ये त्रिकोन क्या होता है मेरा सर यार जोची महाराज तुम ठीक से देखो ना यार कैसी बात करें सेग जी आप हमारे हास्त ज्यान पर शक्कर रहे हैं अरे काय का ज्यान कुछ आता जाता है नी जूड मुड की शेंडी खड़ी करके अपने आपको जोतशी समझते हो मुझे ने दिखान अपना हाथ जोड़ा मिराथ तू लाल फोन मैंने उठाओंगा मैंने उठाओंगा पिताजी पिताजी लाल वाला फोन आपका फोन ओ रांग नंबर रांग नंबर नहीं ये वक्त की आवाद है पॉन कौन बोला है तेरा दुश्मन विश्य प्रताप ओ बिवश्वार तुम इस फोन का नंबर मिला का से फोन नंबर अरे तु कब मरने वाला है ये तक मुझे मालूम है तो फोन नंबर मालूम करना कौन सी बड़ी बात है जड़ा बेहुदा पकवास बंद करो बेहुदा हरकते इस वक्त तू कर रहा है ठककर सुन, कुनलियों पर विश्वास मत कर इस वक्त तेरी जान मेरी मुठी में है मैं अगर मुठी खोलनू, तो तू भसम होकर मिट्टी बन जाएगा सावदान रहना, मैं सीधे तेरे ओफिस में आ रहा हूँ हराम खोर, तूने मुझे फोन उठाने के लिए क्यों अजीम मुस्यमत है, फोन उठाओ तो धपड, नहीं उठाओ तो धपड यह किस थाइप का बाप है, इस थाइप का बाप तो मैंने सारी दुनिया में नहीं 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 नहीं, आज के बाद यह लाल फोन मैंनी, सिर्फ तू उठाना और अगर कोई दूसरा उठा है, तो वो कस के थपड़ माना कि उसका मुझ तेलिफून की तरह लाल हो जाए, समझ गया? शेरासेट, मेरी गाड़ी से नीचे उत्रो क्यों भई? इस गाड़ी का मालिक मैं हूँ तुम कौन होते मुझे नीचे उतारने वाले? तुम्हारा बाप क्या कहाँ, किदर? विश्वा विश्वा नहीं, विश्वा प्रताब ओके विश्वा प्रताब क्या दो प्रताब तुम को मालू है, तुम्हें नौक्री से निकल दिया गया? किसने निकला नौक्री से? क्यों क्योंकि तुम्हें कातिल हो और कातिल हमारी कंपनी में काम नहीं कर सकता है अदालत के फैसले ने साफ साफ अलान कर दिया है कि मैं कातिल नहीं हूँ मैं किसी अदालत के कानून को नहीं मानता हूं मेरी नजर में तुम कातिल हो और कातिल हमारी कमपनी में काम नहीं कर सकता है बस तुम कौन होता हूं मुझे नौकरी से निकलने वाले है अच्छा मैं कुन होता हूँ ये सब मेरी मिल्कियत है मिस्टर बिल्कुल गलत जिस तरह जमीन जोदने वाले किसान की मिल्कियत जमीन होती है रिक्षा चलाने वाले की मिल्कियत रिक्षा होती है उसी तरह सड़कों पर दोड़ाने वाले की गाड़ी उसी की मिलकियत होती है पता जी यह किस टाइप का आदमी है इसके टाइप से तो लगता है यह मेरी शादी कभी नहीं होने देगा क्योंकि और जात की आदत है वो जिसे पसंद करती है उसी के साथ शादी करती है यह विश्वा का बच्चा लटा के साथ मेरी शादी कभी नहीं होने देगा उस साले जोची नहीं यह का था बगता है जोची मेरा नाम सिकंदरलाल ठककर है मैं अपनी ठोकर से तक्दीर के फैसले बदल दिया करता हूं चल अभी और इसी मत लटा को तेरी दुलहन मनाता हूं चाल कि अद्ञेशन करता हूं अबलाड विश्वा को जानता हूं और प्रताप को यंद्युक्त है वर्ला क्या कर लोगे हां जिस सिधी तरह से मुझे जाने को कह रहे हो उसी सीधी तरह से लाता को छोड़ दो क्यों छोड़ दूँ यह कोई लारी नहीं जिसके मन में आ वो लेकर चला गया यह कि इजददार घरानी की शादी का सवाल है मैं इस बंदर के साथ हर्गिस हर्गिस शादी नहीं खुरूंगी सुलिया, किसी लड़की की मर्जी के खिलाब उसकी शादी कराना शादी के पवित्र बंधन का मजाग है हैं कोई शादी वादवी नहीं होगी जादी के बाद खाना भी होगा सिकंदर के नाम को बड़नाम करने वाले सिकंद लाल ठककर अगर जबर्दस्ति की, तो यहां खाने की प्लेटों की जगा, तुम लोगों की खोपड़ियां बिख्री हुई नजर आएंगी अरे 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 खाने वोना खाने जाओ भई पाटनर, अब इंजार किस बात कर, चाजी की सगनी में इसकी चिता जला डलो हाहार इसे तुम ऐसे कच्छा चबाजाओंगा कि अ में पुड़ जया रश्तित कर दो घजए भुड़ ऑुर यार श्तित नोकि अम यार वब रखित नार यार्ग आर्व गुब आर सेख यहाँ क् अ अ नौ व्यानिय दुड़ टिया ऑर ड्पतित नो आर तो यहाँ और ये ठी यार आर चेने लो आर अ खल क्या हम झांघ की दरा और ओिया नहा का रहाँ लार उनो अ उन प्र हम फत्राडर बार ड्सिर उल उनल प्रेंड दुखं प्रेड़ों नहीं दो psychologically नउलब ग optimist कर दो कर दो इस वारगफ लुक्ष एड़ बौन पारब जब फ्रीदिंग प्रीदिंग छेलें दोस्टें प्रीदिंग कर दो कि भाम भो कर दो कि अ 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 हुआज! प्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष् जटाप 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 अबे ठान चाती गास कर समझ में नियादेत ने खुफिय गुप तरीके से चादी रखी थी इस हराम खुल विश्वा को पता कैसे चल गया पितादी पता विश्वा को कौन लेकर आया कौन? मैं लेकर आया खुख तो बच्चा पिरीड़ा करने की सकता दूसरों के भी शादी नहाँ लेकर ही कितने रहे Uh लोग ए लोग उखिए लोग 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 जोगात हुआ हुआ! तुभी बेकरा, मैं भी बेकरा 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 जासों के तार, जोथा नहीं हमसे और इंतजार तो भी बेपरार, मैं भी बेपरार तो भी बेपरार, मैं भी बेपरार जासों की दो भी बेपरा एंतजार कि बाव में तेरे सिमतने तक बेताव मेरे अर्मा कब से सेने से तेरे लपटने कुप बेचेने जिसमों जा कब से पाहमें तेरे से केले विताथ मेरे अर्मा कबसे सेले से तेरे लिखने को बेचैने जिसमों जा कबसे रहा नहीं खुद पी मुझे इख्यार तुभी बेकरार मैं भी बेकरार हुलाओका चुछका क्या अर्मा का क्या लिखने से लिखने में तो अपालाओका अजया अर्मा का जब लोग। हुआ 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 है इनसा में इतनी देख सके जो शबाब तेरा सासुरज की आब लिये है चेहरा है वो गुलाब तेरा आब कहां इनसा में इतनी देख सके जो शबाब तेरा तेरा हुसन पुदिरतिकार एक शाहकार तु भी बेखरार मैं भी बेखरार तु भी बेखरार मैं भी बेखरार तु भी बेखरार मैं भी बेखरार विश्वा विश्वा क्या बात है? मैं तुम्हें पसंदी? या मेरी सूरत में कोई कमी है? तुम उसे दूर क्यों जाना चाहते हो? मैं तुमसे दूर नहीं जाना चाहता, बलकि अपने फर्स के करीब जाना चाहता हूँ और वो फर्स जो मेरी चान भी ले सकता है जब तक मैं शर्दादवी का कर्स अपने सर से उता नहीं लेता जब तक मैं उन दर्दनों से बतला नहीं ले लेता उस वक्त तक तुम मुझे भूल जाओ यही वक्त की आवाज है चारदा देविद चारदा देविद ओन हो तुम क्या बात है तो आप ही है जेस्टिस शारदा देवी जिन्होंने जर्ज के पवित्र गद्दे पर बैठकर इंसाफ से बे इंसाफियां की है जेस्टिस के पवित्र आउदे को कलंग लगाया है खुद के इंतकाम के लिए अपना जात ही बदला लेने के लिए एक आदमे को इंसान से राक्चस बनाने वाले उखुदकर जाउरत आपी हैं बहुत कुछ हुई आपसे मिलकर और अज़ात के नाम को उसकी पवित्रता को बदनाम करने वाली उस शारदा देवी का चहरा कैसा होगा एक बार देखना चाहती थी देख लिया नमस्ते ठेरो तुम यहाई मुझ पर बिना सोचे समझे इल्जाम लगाया और ऐसी ही चली जाओगी मेरा जब हमी सुनोगी क्या सुनू आपने जो ना इंसाफियां की है उसके लिए लाग सफायां पेश कीजिए फिर बे उतना इंसाफियों में से इंसाफ की खुश्पुक कभी नहीं आ सकती इसलिए मैं जा रही है इंसाफ करने वाली जर्स्टिस जूटी हो सकती है मगर इंसाफ कभी जुटा नहीं हो सकता जो जुटा होता है वो अन्नय होता है और नियाई हमेशा सच्चा होता है मैंने तुम्हारे साथ कोई अन्नय नहीं किया फिर तुम मुझ पर इल्जम लगा कर क्यों जा रही हो आपका जमीर जिंदा है वो तुम्हारी बाते सुना चाता है तो फिर सुनिया और मेरी बातों का जवाब दिजी विश्वा को आपने गुम्रा क्यों किया अपना जाती बजला लेने के लिए उस जलेवे इंसान के दिल में नफरत के आग भढ़का कर उसे सही रस्ते से क्यों बढ़का दिया क्या इंसाब के किताबों नहीं आपको यहीं सबक तिकाया है जर्ज के कुर्सी पर बैठकर आपने ही तजर्वा हासल क्या है यहीं आदर्शा आपके जवाब दिजी उस से के मारे तुम्हारे होटों से शब्दों के साथ साथ चिंगारिया निकल रही है मैं पूछ सकती हूं उसके साथ तुम्हारा रिष्टा क्या है अगर रिष्टों के मताबिक आपका जवाब होगा तो सुननी जी विश्वा मेरा होने वाला पती है ओ देखो अगर भगवत गीता किसी बच्चे के हाथ में दी जाए तो उसे यह कहकर रखतेगा कि उससे कोई तश्वीर नहीं है और अगर वही गीता किसी समझतर इंसान के हाथों में दी जाए तो वह उसे एक पवित्र गंद समझकर अपने आखों से लगा लेगा मैं तुमसे पुछती हूँ तुम्हारे हाथों में अगर गीता दी जाए तो तुम क्या करोगी बोलो उसमें पताय हुए उसे लोको समझोगी ना धरम की बारिक्यों को तलाश करने की कोशिश करोगी ना और अगर नहीं करोगी तो और अज़ात के नाम को कलंग कित करने वाले इस और दील की गहराईयों में जहांप कर देखो किस लिए कर रहे हूं इसका जबाप तुम्हें खुद मिल जाएगा कोई फाइदा नहीं है आपके दिल की गहराईयों में जहांपने से वहां सिर्फ नफरत ही मिलेगी बदले की भावना नजराएगी मगर मेरे दिल की गहराईयों में प्यार भरा हुआ है जेस्टिस शारदा देवी आपके दिल के बदले की भावना ने मेरे विश्वा को गुम्रा करके उसके कदम इंतकाम की तरफ बढ़ा दिये हैं अब मैं अपने दिल के प्यार से उन कदमों को वापस अपने दुनिया की तरफ लेखर आऊंगी और यह साबित कर के दिखाओंगे जड़ साहिबा कि मोहबत और बदले की ज़न में बदला हार जाता है और मोहबत की जीध होती है यह थाइख अब्दकर के दिखाओंगे इस लड़की को घर में लाकर मैं खुद मुसिबस में फस गया यलो Thank you पिता जी मैं आ गया मैं आया आपका पोता लाया मुभारख आपका पोता लगा लेजा पोता रहे पिता जी मैंने तुझे इस सटवराने के लिए खाथा तुसको फिर रिखा आगा पिताजी मैं इसको उठाकर थोड़ा लाओ ये खुद मेरे साथ चलकर आई है देख मैं तुझे बारे क्या कराए पिताजी देखो कितना पाला पाला बच्चा है इसकी शकल आपकी शकल से कितनी मिलती है आपकी नाउट यह जैसी लंबन्ह Amazing इसकी नाउट अची चलकर जैसी लंबनी यह permettre को आपका जैसी देखे ना इसकी आखें बिलकूल आप के जैसीं है अब मैं पैर चोवका है इसके खूले पर एक तिल है इसके हाथ में कुछ तो थमा दीजे तरह क्या दिखा दो कुछ तो थमाना ये बढ़ेगा थमाये ना लारे वह दो उसका रख दे बिसकुट का पैकेट वह भी आपकी कमपली का नकली मुझे ले ले दीजिए क्या दीजिए शोना नी क्या चाहिए कंशे कम एक बेंज लारी देदी ये सबसु जी लारी चाहिए है फोटौ नहीं मिलने वारा बहुत बहुत वाटा की बास्टीक बोटल मेंगी कांची पिलाने के लिए और साहद दिया मेलेगा वाववा क्वाने के लिए लूरी से सबंगा protests that movie अधर कर एक घालारे से जादा किमठी को अ किम्धी की हो गा किया आप theव मैंने तुझे पोदा इस घर में पैदा करने को कहा था कि सी जोपडबडी में नहीं या रधारि नीगर सकती नहीं है घाट रे हैं पर वही घाते लिस पर डाल का आग लगाते ना दोनों को जलाने के लिए माज़स माई देता हूं नहीं रडी बड़ा मर जाएगा मैं क्यू मरों तू मत तरह भापरे ये जलने जलाने का प्रोग्राम बाद में करना ये तुम्हारा घरेलू मामला है मेरे पास इसके हाथ का ल लारी लिखने अदी लारी कैसे लिख सकता हूं पूरी लारी लिखने है आपका तो दिमाग ही तुछरा नहीं थे ली और ये तो क्या फिर ले जाओव लारी मेरी तु थीर तरख्दीर क्रमेश भाबOFF Papa बच्चों की पीने का दूज है और जाएंगे और क्या होगा तुम लोग इंसान हो के जानवर हो बिलकुल इंसान है अपना और देश का भला सोचने वाले इस दूद को पीकर बच्चे मर जाएंगे देश के अबादी कम हो जाएगी और हमारा देश उनती के रास्ते पर निकल जाएगा इस तरह हमारा बैंक बैलनस भी बढ़ जाएगा एक दूद के तीर से दो शिकार आज तक तक तुमने इतने जल्म किये मैं सैता रहा है मगर आप तुम मेरी फैक्टरी में बनायोवे दूद में मिलावट करके मासूम बच्चों की जिंदगी से खिलने की कोशिश कर रहे हो अब मैं चुप नहीं रहूंगा जुप तो तुम्हें रहना पड़ेगा क्योंकि तुम हमारी स्मगलिंग की दुनिया से बाहर हो मगर म तुम ने मूँ खोलने की कोशिश की तो मैं तुम्हें इतनी मुद्द के लिए जेल भीजवा दूँगा कि जेल का दर्वाजा तुम बसंदगी भर नहीं खुलेगा मैंने विश्वा नहीं विश्व प्रसाफ कहो और सिधी तरह से लारिया पुलिस स्टेशन की तरफ ले चलो अच्छा तो ये बात है अगर तुने मेरा रास्ता रोखने की कोशिश की तुम्हा तेरा संब कुचल डालो अब क्यों मेरे हातों कुत्ते की मौत मरना चाहता है आ अब है लारिया वापिस कैसे जाएंगे इस से पहले शेरा सुझे कच्छा खा जाएगा और बड़ा इसको कीवा क्या है हुआ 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 है हुआ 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 है हुआ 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 है हुआ हुआ है हुआ हुआ है हुआ है हुआ है हुआ है वद्वच्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च् यह उतों कि विख्वाश चुम्न तुमने क्या गजब कर डाला झखकर से बात्खला देने के खाथिर तुमने गरीब और मासुम बच्चों के दूद को बरबाद कर Sugy ilcope तुम्हारे दिल और दिमाग में बदले का जहर भर दिया उस नागन ने पिश्वा शार्दा देवी के लिए नागन का लफ्स फिर से इस्तमाल किया तो इन लॉडियों के साथ तुम्हे भी खाई में फिख दूँगा विश्वा एक और नागन कहकर और अज़ात का पान मत करो और अज़ात मां होती है मां असुओं का मुस्कुराट में बदल लेती है मां नफरत नहीं प्यार सिकाती है वो जुम और अस्ताचार नहीं अमन और शंती का पैगाम देती है मां नाम है बलीदान का कुर्बा निका और उसकी चीती जगती तस्वीर है शार्दा तेभी इसकी कोक से मैंने जनम लिया है वो मेरी जन्नी है मेरी मां है अधर हराम खौर तुने अपने बाप को थपड़ मारा पिताजी मैंने तो आप ही किया का पालन किया आपने खुदी का था जो कोई भी लाल फोन उठाए थपड़ मार कर उसका गाल लाल कर देना आपका हूए नहीं मेरी आग्या के पानन का मतब तू उचको तुपन आरेगा अच्छी बदस्वर अभी बतातों उचको राम नंबर मैं शेरो बोल रहा हूं उस विश्वा के बच्चे ने हमारी दस की दस लारी को दूद के टबोक्स में तक्रमार के निज़े ठेके रहे हैं उसने हमारी दस की में सिर्फ ठकर ही कर सकता है ठकर के टकर में करने वाला दूसरा कोई नहीं है वेल मिस्ट ठकर माना कि आप बहुत होशार है मगर यह डानमाइट मशीन गन एलम जी हैंद बंस वगरा वेरा यह सब कैसे जाएगा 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 मिस्ट रेड ब्लोड हंडर परसं अनाज के नीचे समगलीं का समान ऐसे चुपा के ले जाती है जैसे ओरतें मेक अप की नीचे बुड़ापे की जुरियां चुपा के ले जाती है मगर सुना है कि इंडिया का इंटेलिजन डिपार्चमेंट बहुत चलाक है अगर कभी कोई लारी पक्रा गया दाओ अवल तो ऐसा होगा नहीं मिस्टर स्मॉल और अगर इत्वाक से हो भी गया हमारा नाम नहीं आएगा क्योंकि मेरी तमाम लारियां बेनामी है अगर इतवाक से वोल ओरियां पार आध्यारों के साथ पकड़ी साथ पहुंकि जाएंगे था साथ पहुंकि आगे आपको इस तरह के सौबै और पहुंचा दिया जाएंगे सिकंदर लाल ठकर का खेल खतम करने का एक ही रास्ता है उसकी बेनामी लॉडियों की फाइल और उस फाइल को हसल करने के लिए हमें उसके क्लब में जाना होगा प्याना होगा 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 प्याना होगा हाजा the ईंस्ता हुआ है नाना है आप तो बिंचार पाची खाट खाट प्यार चाहीए कितनी वार पाच्छे साथ eight nine ten एक टू टिन चाहीए कितनी वार पाच्छे साथ eight nine ten बस बस और बस कभू तर्बा कभू तर्बास बबास करते हैं हम जुबास साथ परवाज तर्बा कभू तर्बा कभू तर्बास बबास करते हैं हम जुबास साथ परवाज तुर्की बा तुर्की हिंदी वा हिंदी तुर्की बा तुर्की हिंदी वा हिंदी तुर्के बार तुर्की हिंदे बाहिंदे एक तो तीन चार प्यार चाहिए कितनी बाबा पाच्छे साथ आठ नो दस बस बस औरे बस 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 झाल चाहे खुपालो ती जोरी तालो में चाहे डुबादो इसे फ्यालो में कभूतर पास कभूतर पास पास बबास करते हैं हम जबा साथ परवाज तुर्की बा तुर्की, हिंदी बा हिंदी तुर्की बा तुर्की, हिंदी बा हिंदी एक तो पिन चाहिए कितनी बात पाच्छे साथ आठ नो तस बस बस और बस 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 कर दो का दुट कर दो कि अचर बाइ घृ कर दो कि एह लुट कर दो हम जो रांखे गर आ महत जाए हुंश थे रोधा के रहेंगे कम तो नहीं हम ऐ बंदा नवाज करते हैं हम जुबा साथ परवाज करते हैं हम सुबा साथ परवाज तुर्की बा तुर्की हिंदी वा हिंदी तो प्यार चाहिए कितनी बात पाच्छे साथ आठ नो दस बस बस और बस बस पिताजी या इस तरह नाचने में शर्म नहीं आती है रख लख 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 लेकिन आज तु एक शराभी के साथ जलील ड्राइवर के साथ भरी मैफिल में नाच रही थी हैं मैं जहां देदू गा बेती लेकिन अपनी इज्जत क्लिए आम बर्बाद नहीं होने दूंगा तरह थैसे लोगों आपकी नजरों में इज्जत की बात है मगर अपनी हिम्मत के पेरों पे खड़े एक देश प्रेमी से रिष्टा जोड़ना आपकी नजरों में गुना है पाप है पिता जी एक बात और बता दूँ आप जिसे दो कोडी का ड्रैवर समझ रहे हैं वो कोई मामुल इंसान नहीं है वो विश्वा है कानून के रखवाली करने वाली च्यारदा देवी का बेटा है क्या है वो वो हाँ और मैं उसके साथ क्यों नाच रही थी क्यों गा रही थी अगर ये राज आपको जानना है तो अपने दो सिकंदलाल ठकर की बड़े पाटी पे आजाए तो सच्चा ही क्या है आपको खुद बखुद मानूं हो जाएगी ठकर साथ साथ अपनी सालगिरा की मुभारकबादी के साथ साथ एक और मुभारकबादी भी कबूल कर लिजिए एक और मुबारकबादी, वो क्या है? वो यह है कि आज से आपके सौ लारियां आपके कबजे से जा रही है इतने बड़े बोश से आज आज हमेशा के लिए आजद हो गए उसी की मुबारकबादी दे नहीं थक्षिपना है मेरी 100 लोरियां मेरे कबदेसे जा रही है।richis kuing की बात है ठकर साब क्यूंकर आपने 100 लोरियां अपने नाम नहीं के राएबरों और क्लीनरों के नाम कर दी है। और अपड़ा मरे सबूसा पर आप सबस्क्पार को नहीं दिघाते। इस खुशी में। अपनी हाद में रहो, औरना बर्बाद करके रख दूगा इन्हें बाद में बर्बाद करना मिस्टर सिकंदर लाल कट्ठर और पहले अपने बर्बादे के जेशन में आये हुए इन मेहमानों का स्वागत्यों कीजिये यह आपके में फिल में बरबादी का शिराग जलाने आए हैं आई आए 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 यही है मिस्टर सिकंदरलाल हटकर अँए ठकर अब अब फरमाईए मैं आपकी क्या खिलमत कर सकता हूं हमें ख़बर मिली है कि आप गयर कानूनी तरीके से लोडियों के मालिक हैं और यह तमाम आप बेनामी तरीके से चला रहे हैं यह अरे नहीं नहीं अफिसर साब आपको गलत ख़बर मिली है ठकर साब को अपने गरीब जाइवरों और मुफलिस स्क्रिणरों से इसना प्यार है कि इन्होंने फाइनस करवा के इन सब को इनकी नाम की लोडिया खडिस-खडिस कर दी ह सबुत के तोर पर यह फाइल लेग लिजिए कोई गारी बेनामी नहीं सब इस जाइवरों के नाम पर है क्यों आपको यकीन नहीं आता तो अभी और इसी वाग्त मैं उन लोगों को बुलाऊंगा जिनके नाम पालॉरिया है और वो अपनी गारी लेका चले जाएंगे क्या है कि यह सब लोग ठकर साथ की बहुत इस्वी अपने अपनी गारियां इसके घर के समने रखते हैं अरे भाई नरेश यह अंजी हरीदा आप आया भाया हरीदा अरे चलो भाई अपनी गारियां ले जाओ ने तो ठकर साब नाराज हो जगे हो हुआ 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 है हुआ है हुआ है सुरी ठकर साथ हमें गलत ख़बर मिली थी हम जा रहें हुआ है नमस्का अब सारी दुनिया को पता चल जाएगा कि आपका नम सिकंदा लाल ठकर नहीं अब दिल कभी सिकंदर है आपने अपने नौकरों को सो लारियां दान में दे दी आपकी सारी लारियां एक साथ चले जाने का मुझे बहुत दुख हो रहा है विश्वर परशाद अपना दुख और अपनी जूटी हमदर्दियां समाल कर रखना तुमारे बुरे वक्त में तुमारे बहुत काम आएंगी यह सब तुमारे बेटी की चाल थी उसे दो कोडी के ड्राइवर के साथ बिलकर आज हमारा क्रोला अनुसान करवा दिया है आप गलत समझ रहे हैं वह कोई मामूली ड्राइवर नहीं है रहसल वो जस्टिस शार्दा देवी का बेटा है विश्वा जस्टिस शार्दा देवी का बेटा है जी हाँ और सिर्फ इतना ही नहीं वो मेरा होने वाला दामाद पास अच्छा मैं चलता हूँ पता जी इसने तो हम सब का टाइप बिगाड़ दिया सौ लारियां सरकार के पास चली गए और यह जारा अपने होने वाले दामाद के पास मैं अब कहा जाऊं मेरे शादी का क्या होगा अब मरता क्यों है तेरी शादी होगी और इसी लता से होगी मगर इससे पहले इन लोगों से निबटना होगा आज हिम्मद विश्वा की है और दिमाग जस्टेश शारदा देवी का अब देख दिमाग से दिमाग को मार कर हिम्मद की हाथ में हटकड़ी कैसे पहनाता हूँ यह विश्वा भी तक क्यों नहीं आया क्या वक्त हुआ वक्त तुम्हें मैं बदाता हूँ जस्टिस शारदा देवी इस वक्त ठीक रात के आट बचकर चालीस मिनट हुए है और यह मेरा हमेशा तुमारे घर में आने का वक्त है इस वक्त यहां क्या करने आया हो 25 साल पहले मैंने जो गल्ती की थी उस गल्ती को आज सुधार ने आया हूँ उस रोग तुमारी गोस चोड़े से सपॉले को खिड़की से फिकवा कर मैंने देखा नहीं था कि वो जिन्दा है यह मर गया मगर आज पता चला कि वो मरा नहीं जिन्दा है और सर में कानून का जहर लेकर घूमने वाले इस नागिन की छदर चाय में पल रहा है बिल्कुल सही कहा तुमने मगर अबो सपॉला नहीं रहा बलके नाग बन चुका है शंकर भगवान के गले वाला नाग जो पापियों को ढून ढून कर डसता है अच्छा और तुम बहुत मुद्द तक अपने गुनेगार चेरे पर जूटके चादर चड़ा कर बढ़ते रहे मगर अब तुम्हारे चेरे से चादर हटने का वक्त आ गया है अब अगर तुम ये दुनिया छोड़कर भी भाग जाओ इस बार मुझे मौसत तुम बचाओगी और देखो कर चादर की मा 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 म अपने चाहने वालों को अपने घर में अपाकर घबराने की जुरूत नहीं है क्योंकि वो जिन्दा सही सलामत मेरे पास है और अगर तुम उनकों हमेशा के लिए जिन्दा देखना चाहते हो तो एक काम करो तुम्हारे घर के बार मेरे आदमी कार लिए खड़े हैं चुप चाप उस कार में जाकर बैट जाओ वो तुम्हें तुम्हारे चाहने वालों के भला ही चाहने वाला तुम जानते हो कौन है चिराग बुझने से पहले जैसे फड़ फड़ाता है वैसे लगा एक बेवाकूफ इंसान जिसने अपनी कबर खोटकर को दफन कर लिया बिल्कुल वैसे लगा तुम सिर्फ तड़कों पे लारी तेज नहीं चलाते हो बलके मुगे मैदान में जबान में काफी तेज़ चलाते हो आपके अदालत में इंसाफ के देवी की आँखों पर पट्टियां बंदी जाती है मगर मेरे इस अदालत में आपकी जबन पर तला लगा गया है खामुशी से सुनिये इस घदार में मुझे बहुत धोके दिये मन्डब से मेरी होने वाली बहु को भगा कर ले गया अगर इस चुर्म में इसके टांगों को तोड़वा दूँ तो आप अपने कानुन तफा 302 के तहद मुझे मुझे मुझरम करार देने का कोई हक नहीं इसने मुझे मेरी 100 लारिया च्छे ली अड़े इसके गर्दन काटकर इसके चान ले लूँ तो आप अपने कानुन के तफातिन को दोके तहद मुझे सजा मौत देने का कोई हक नहीं रगती लेकिन अगर ये मेरा सिर्फ एक काम करे इस मुल्क में देशत पहलाने के लिए खतना खक्रत्यारों से भरी भी लारि को ले जाये मैं जुर्मप कर बोंगा और मैं ये भी जानता था कि इस काम के लिए राजी नहीं होगा इसलिए इसलिए मैं इसकी माई और इसकी माशुका को अखवा करके लिया और अगर इसके बाजूत ये इसकाम के लिए राजी नहीं वहा तो मैं दोनों को कॉतल करries दूंगा और इन दोनों के इतने छोटे छोटे टुकड़े करवा दूंगा कि पैचानना मुश्किल हो जाएगा कि मा का टूड़ा कंसा और माशुगा का कंसा है अरे ठकर कतल की धंकी किसको देता है देश को गद्दारों के हाथ पेश कर हम जिंदगी खरिदने वालों में से नहीं विश्वा देश बक्त है प्यार और मम्ता के लिए अपनी मात्रु बोमी के साथ गद्दारी नहीं करेगा मुझे वालूम है कि आप लोग बहुत देश भग किसम के लोग है मेरे पास कुछ ऐसे तुफे हैं जो मैं देश भगतों को पेश करता हूं तो वह सीधे वफादारी से घद्दारी पूतराती है नहीं को ना पेश करूं है हमेरे बढ़ने का केक लाओ तो अ ka verim अगर तुमने मेरा काम करने से इनकार किया तो तुमें भी दो कौफीन दउफे में पेश किये जाएंगे एक में तुम्हारी मा की लाश होगी और दूसरी में लता की लाश होगी और अगर तुमने मेरा काम किया हाथियारों को सहरत के पार पहुचा दिया तो दोनों को सही सलामत तुम्हारे हवाले कर दिया जाएगा बड़ा आसान सा सौधा है, फैसला तुम्हारे हाथ में है लॉरी लेकर जाना कहा है, तुम सिर्फ लॉरी ले जाओ, कौन से रासे से जाना है, कौन सी मन्जिल पर पहुंचना है, ये तुम्हे रासे में बता दिये जाएगा है, इस गाड़ी में क्या है, जी, कबूतर, कबूतर, इसके पेट के अंदर क्या है, हलो विश्वा, हलो इंस्पक्टर साब, साब, ये विश्वा है, इसने हाईवे पर स्मगलिंग के बारे में कई बार खबर दे कर, हमारे डिपार्टमेंट की मदद की है, ये बड़ा अच्छा आदमी है, इसके अलावा, ये ट्रक ड्राइवरों को ट्रक का मालिक बनाने वाला सोशिलिस्ट है, हलो लार, गेट खोल का माला हादए? Isha!! Sounds! नक्चेलाँ!! तर दो येचेक बस! विए्वाँ! सैने! सैने!... Theurrrrrr! Theurrrr! Theurrrrr! Theurrrr! Theurrrr! कर दो एक दो एक हुआ को आओे परंज अगे को औकर मेरे हाथों की हज़कडियां कैसे तूट गई ये देखकर तजुब हो रहा है लेकिन मैं तुम्हें इससे भी बड़ी तजुब की बात सुनाने वाला है वो सुनकर तुम्हारे शैतानी दिमाग पर तजुब का इटम बम फट जाएगा लेकिन ये सुने से पहले तुम मेरी मा औरलाता को आज़ाद करो यहां तक वफादारी निभाते निभाते आखिर खड़दारी पुर उतरा है इस खड़दारी का अंजाम जानते हो अंजाम की धंकी बाद में देना ठकर इससे पहले एक बार केविन की तरफ देख ले, इस वक्त तेरा बेटा मेरे कफ़े में है अगर तुझे तेरे बेटे की जिन्दगी प्यारी है, तो मेरे लोगों को मेरे हवाले कर दे अच्छी बात है, मुझे तुम्हारा सौदा मन्सूर है, अपने लोगों को ले जाओ, और मेरे हवाले कर दो सजर, चलो, सजर एाई आज एाई प्रद ईजिए नमगन उनुट मार्ष एकान। है नचिह! है नचिह! है उनम प्रण खीव में! हो प्रण परे चात्तुम है शिए शाराराब चात्त ब्रेसी एपान, इस वामें! हुड़ाई व्रियान! हुड़ाई!! कि उडने! और प्ड़िए गजने नच्छ तार प्ड़िए प्रॉब शवूर प्रॉब जकैना है तढ़िए प्रॉजल प्रॉब है शइल! वो तो! वोई! फोई! वोई! कब़िज! कब़िए! काइन჉ ki! Кब लुड़िढ़िए! Tammy? अर्वाल सुटी टूखर को बतु़ एंग सुटी जैसे पहां और अज प्रूआ बार आज भी पुर आज का तूझ और ऴी जैसे लुडागा झाल को बड़गे जिल कुटे ब्रेस्ट, को रखना भी जैसे झाल को बरे बड़े जैसे बाहे जल जैसे धो हुख बसू वर ना मेरी मौत देखना जाती है करूह कर organizations करूह स corona माझी, माझी! जल्युची! जली जली। करूह कर दो कि का सम तुम्हारे कानून की का समा जाओ यह जाओ यह पर इतने चुर्म किया है अगर इसे हजानों सजा दी जाए फिर भी इसके लिए कम है इसे मारी बहन जिसकी शादी होने वाली ती उसकी इसद को पाप के पैरों तो ने कुछ रवाकर उसका खूल करवा दिया अगर इसके पदले मैं इसके पैर सुरतू खनुन के तफात 344 के ताइट मुझे मुझरी मत ठढ़ाईगा यह लावर इस जलिल ने मैं फिताजी का पैरहमी से कचल किया और बच्मन मैं मुझे मा की कोस्ते चीन कर तरही की अजमें चलने के लिए फेक तिया इस चुर्म में अगर मैं इसके हाथ तो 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 अब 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 बे गुनाओं की चाल ली इस चुर्म में अगर मैं इसके पापी शरी से इसकी जान निकल नहीं खुरी और कासिल गरार मत दिजिएगा कि या तो लुद्स पाप पिता जी पिता जी आपको क्या होगा पिता जी पिता जी मैं तो आपको खुशकबरी सुनाने आया था कि आपकी भाहू मा बनने वाली है पिता जी और में बाप और पिता जी आप दादा जी बनने वाले है पिता जी हम लोगों ने पैसला किया कि अपने होने वाले पच्चे क नाम किसी देश परुट की नाम पर जान की बाजी लगाने वाले के नाम पर इसके नाम रखना विछ्वा प्ल करें ज्रमों की बुनियात पर अदालत ने उसे उम्मर कैठ सदा सुना दी जेस्टिस शार्दादेवी ने विश्व परताब के मुकदमे में जो फैस्टा सुनाया था अदालत ने उसे हक बजानिब करार दिया फिर भी विश्व परताब ने अपने जर्म का इकबाल किया अदालत ने उसे सजा दी मगर बहुत जल सजा भुगत कर वापस आ गया सबस्टा सकते बढाल